Before start profit and loss कुछ चीजें मैं बताना चाहता हूं जो चीज बहुत ही जरूरी है। जैसे देखो लाभ क्या होता है, लाभ होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, लेकिन हम विक्रय मूल्य को हमेशा डायरेक्ट हम लिखेंगे SP, SP for selling price, CP for cost price, मतलब कि क्रय मूल्य को मैं सीपी लिखूंगा और विक्रय मूल्य को एसपी लिखूंगा। हानि क्या मतलब क्या, लॉस, लॉस मतलब क्या होता है, cost price minus selling price या क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। सिंपल सा चीज है यार, फंडा क्या है, अगर लाभ और हानि किसी को सभी को पता ही होता है। प्रॉफिट मतलब लाभ परसेंट क्या होता है, लाभ, ये याद रखना, लाभ परसेंट हो या हानि परसेंट हो, नीचे जो क्या होता है वो सीपी से डिवाइड होता है, मतलब क्रय मूल्य से डिवाइड होता है, ये इंपॉर्टेंट है। लाभ है तो लाभ डिवाइडेड बाई सीपी इंटू हंड्रेड ये। और देखो सीपी अगर एसपी, एसपी गिवन हो, सीपी निकालना तो ये फार्मूला यूज कर लो, अगर सीपी गिवन है तो एसपी निकालने के लिए फार्मूला यूज करो। वैसे फार्मूला की जरूरत नहीं पड़ती है मैक्सिमम टाइम, कभी कभी शॉर्टेज टाइम में यूज कर लेते हैं, अदरवाइज हम यूज नहीं करते हैं। उसी तरह डिस्काउंट, डिस्काउंट मतलब क्या, बट्टा, बट्टा क्या होता है, अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। अंकित मूल्य मतलब मार्क प्राइस, इसको बोलते हैं हिंदी में। जैसे अब तुम देखते हो ना किसी चीज पे, देखो तुमको किसी चीज जाते हो सामान खरीदने तो वहां पे लिखा होता है इतना रुपए, बट उसको मिलता है मान लो सौ रुपए का लिखा हुआ है उसकी प्राइस और मिलता है तुम्हें अस्सी रुपए, तो जो सौ रुपए लिखा हुआ है उस पर वो होता है तुम्हारा अंकित मूल्य, that is mark price. Discount percent क्या होता है, वही discount percent discount divided by अंकित मूल्य। अब डिस्काउंट परसेंट में यहाँ पे अंकित मूल्य होता है, ये चीज याद रख लेना वो। और बट ये लाभ और हानि का है परसेंट तो क्रय मूल्य होता है। एसपी क्या हो जाएगा उस केस में, मार्क प्राइस दिया हो तो MP mark price, MP for अंकित मूल्य, ये वाला अंकित मूल्य into hundred minus D divided by hundred. और एक और बेस्ट रिजल्ट, ये जो रिजल्ट है ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही, कि अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का रेशियो जो होता है ऊपर hundred plus profit divided by hundred minus discount का परसेंट, ठीक है। तो ये चीजें हैं। अब हम देर नहीं करते, अपने क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। Question number one, question number one क्या कर रहा है, देखो क्वेश्चन नंबर वन कर रहा है कि छह सौ तीस रुपए में बारह पर, बारह पॉइंट फाइव, साढ़े बारह के लाभ पर बेची गई वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। देखो साढ़े बारह परसेंट, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। अब देखो अगर तुमको ये नहीं पता है कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट किसके इक्वल होगा तो आप क्वेश्चंस को बनाने में बहुत प्रॉब्लम करेंगे। वन बाई एट क्या होता है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। अब कैसे होता है, जैसे देखो सिंपल सा चीज ये बताओ, अगर तुमको वन बाई फोर पता है ना कि वन बाई फोर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट। अगर इसका हाफ करोगे, इसी का हाफ तो साढ़े बारह है ना, साढ़े बारह इसी का हाफ है, तो ये इसका भी हाफ कर लो, इधर हाफ किए तो इधर भी हाफ कर लो तो वन बाई एट हो गया ना, इसका भी हाफ करोगे, हाफ करोगे तो वन बाई एट हो जाएगा। जब इसका ये हाफ है तो वन बाई एट। तो ये तो ये अगर चीजें मैं बता रहा हूं बट ऐसे जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि देखो वन बाई फोर क्या है, ट्वेंटी फाइव परसेंट है, तो वन बाई एट ऑलरेडी होगा कि साढ़े बारह परसेंट होगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। या इसको बोल सकते हैं ट्वेल्व सही वन पॉइंट टू परसेंट, दोनों केस में बोला जाता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट या ट्वेल्व सही वन पॉइंट टू परसेंट, ठीक है। तो अब ये तो वन बाई एट हो गया। अब ये बताओ नीचे वाला देखो क्वेश्चन कर रहा है कि छह सौ तीस रुपए में बारह परसेंट के लाभ पर बेची गई वस्तु, ये बताओ ये सीपी हो गया और बेची लाभ, लाभ पर क्या ऊपर वाला क्या हो जाएगा प्रॉफिट, प्रॉफिट मतलब कि ये लाभ हो गया और ये क्या हो गया तुम्हारा क्रय मूल्य हो गया, ठीक है।
अब ये बताओ सिंपल सा चीज हमें चाहिए क्या, तीन सौ तीन सौ साठ, छह सौ तीस रुपए में बेची, इतना पर बेची गई वस्तु, यानी कि देखो अगर हमने खरीदा कोई सामान आठ रुपए, उस पर लाभ कमाया हमने एक रुपया, यानी उसको बेचा कितने में, नौ रुपए में बेचा, यानी कि एसपी जो सेलिंग विक्रय मूल्य हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, नौ रुपए में। तभी तो हम आठ रुपए की चीज को एक रुपए में लाभ कमा रहे हैं, तो नौ रुपए में बेचेंगे तभी तो लाभ कमाएंगे। तो अब ये बताओ नाइन पार्ट की वैल्यू कितनी दी हुई है, यहाँ पे देखो छह सौ तीस दी हुई है, छह सौ तीस, तो वन पार्ट की वैल्यू कितनी हो गई सत्तर, ठीक है, नौ सात तिरसठ, सत्तर। अगर वन पार्ट की वैल्यू सत्तर है तो हमें कुछ क्या रहा है, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है eight part, eight part is equal to कितना हो जाएगा एट इंटू सत्तर, यानी तुम्हारा कितना हो जाएगा पाँच सौ साठ आर एस, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी करा कि चार चौदह सौ सत्तर रुपए में इतना परसेंट के लाभ पर बेची गई वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। सेम क्वेश्चन है, सिक्स सही टू अपॉन थ्री परसेंट को कितना लिखोगे। अब जैसे देखो इसको तुमको डायरेक्ट लिखना आना चाहिए वन बाई सिक्स होता है, कैसे, जैसे देखो अगर वन बाई थ्री की बात करें कितना होता है, साढ़े सैंतीस परसेंट होता है, इसका हाफ है ना साढ़े सोलह परसेंट, यही तो है हाफ, तो इधर भी हाफ कर लेंगे वन बाई सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो वन बाई सिक्स, अब ये बताओ नीचे कितना हो गया सीपी यानी क्रय मूल्य हो गया, ऊपर कितना हो गया प्रॉफिट हो गया, तो एसपी पता चल जाएगा ना विक्रय मूल्य कितना होगा। विक्रय मूल्य सिंपल सा चीज, छह रुपए की चीज खरीदी एक रुपए के लाभ पर बेचा, यानी कि कितने पे बेचा सात रुपए में बेचा। सात पार्ट की वैल्यू कितनी दी हुई है, यहाँ पे दी हुई है चौदह सौ सत्तर, तो वन पार्ट की वैल्यू कितनी होगी, वन पार्ट की वैल्यू कटा लो, सात दूनी चौदह, सात एक दो सौ दस। अब हमसे पूछ क्या रहा है कि क्रय मूल्य ज्ञात करो, क्रय मूल्य यानी कि सिक्स पार्ट, ये सिक्स है ना, सिक्स पार्ट, सिक्स पार्ट की वैल्यू क्या होगी सिक्स इंटू इक्कीस सौ दस, इक्कीस छह के छः, छः दूनी बारह, यानी कि बारह सौ साठ रुपए में वो चीजें खरीदी गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी क्वेश्चन वैसे ही सेम ही है, बट थोड़ा सा यहाँ पे देखो चेंजिंग क्या है। एक दुकानदार किसी वस्तु को विक्रय मूल्य पर इतना रुपए का लाभ पर बेचता है, विक्रय मूल्य पर, यहाँ पे देखो विक्रय मूल्य पर, ठीक है, यहाँ मेन चीज यहाँ पे विक्रय मूल्य पर, तो विक्रय मूल्य पर देखो साढ़े सोलह परसेंट, अब देखो साढ़े सोलह परसेंट अभी मैंने बताया था तुमको क्या होता है, साढ़े सोलह परसेंट वन बाई कितना होता है सिक्स होता है। अब देखो वन बाई सिक्स होगा, ये बताओ विक्रय मूल्य पर बेचा गया ना तो नीचे वाला क्या हो जाएगा तुम्हारा विक्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है, और लाभ कमा रहा है ऊपर क्या हो जाएगा लाभ। अब ये बताओ विक्रय मूल्य बेचा छह रुपए में, लाभ कमाया एक रुपया का, ठीक है, तो खरीदा कितने में होगा पांच रुपया का खरीदा होगा तभी तो छह रुपए में बेचेगा तो एक रुपया लाभ करना आएगा, यानी कि तुम्हारा क्रय मूल्य कितना हो गया, क्रय मूल्य तुम्हारा हो गया पांच रुपए, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, देखो क्वेश्चन क्या कर रहा है तुम्हारा कि लाभ परसेंट, लाभ पता है ना लाभ कितना है वन, और परसेंट देखो लाभ परसेंट तुम्हारा कितना होता है, लाभ परसेंट होता है तुम्हारा लाभ बटा में क्रय मूल्य सीपी इंटू हंड्रेड। तो लाभ पता है, लाभ वन, क्रय मूल्य कितना है वो हमेशा वन बाई फाइव है, तो फाइव इंटू हंड्रेड यानी तुम्हारा कितना ट्वेंटी परसेंट का लाभ हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आसानी से तुम बना सकते हो। सभी क्वेश्चन से स्टार्टिंग के इजी इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक दुकानदार किसी वस्तु को विक्रय मूल्य पर इतना परसेंट का लाभ, अब देखो एट सही वन बाई थ्री परसेंट है, ठीक है, एट सही वन बाई थ्री परसेंट का मतलब क्या वन बाई ट्वेल्व। और किसी को प्रॉब्लम हो रही तो देखो तुम सिंपल सा चीज ये बताओ, देखो अभी मैंने तुमको बोला था कि वन बाई सिक्स तुम्हारा कितना, सोलह सही टू अपॉन थ्री परसेंट। अब इसका हाफ करोगे, हाफ कितना होगा, एट सही वन अपॉन थ्री, तो इधर भी हाफ कर लो, यानी कि वन बाई कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हाफ करोगे तो, ठीक है। तो इस तरह से तुम आसानी से कर सकते हो one by twelve, one by twelve तो हो गया, ठीक है। लेकिन अब देखो कह रहा है कि विक्रय मूल्य पर, यानी नीचे वाला क्या हो गया, विक्रय मूल्य हो गया, ऊपर वाला कितना लाभ कमा रहा है, यानी कि ऊपर वाला क्या है, लाभ, ठीक है। तो अब ये बताओ क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, क्रय मूल्य ये हो जाएगा कि बारह रुपए में बेचा, एक रुपया का लाभ कमाया, यानी कि खरीदा कितने में होगा, ग्यारह रुपए में, तभी तो बारह रुपए में बेचेगा तो एक रुपये का लाभ होगा। अब ये बताओ तुमको लाभ परसेंट निकालना है तो लाभ कितना है, एक लाभ, लाभ वन है और क्रय मूल्य कितना है, इलेवन इंटू हंड्रेड। अब वन बाई इलेवन तुमको पता होना चाहिए वन बाई इलेवन परसेंट कितना होता है, ठीक है। देखो अगर किसी को प्रॉब्लम है ना वन बाई इलेवन कितना होता है तो मैं तुमको बता देता हूँ, इसका भी नाइन सही, देखो ये होता है नाइन से, अगर नहीं समझ में आया तो hundred by eleven, eleven percent लिख लो ना, इसको लिख लोगे नाइन सही वन अपॉन कितना हो जाएगा इलेवन परसेंट, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर ग्यारह नौ निन्यानवे। इस तरह से भी कर सकते हो अगर नहीं भी पता है तो, ठीक है। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, question number one, question number five करा कि एक आदमी किसी वस्तु को विक्रय मूल्य पर 25% हानि पर बेचता है। देखो विक्रय मूल्य पर 25% हानि, अब देखो 25% का मतलब क्या है, one by four, twenty five percent होता है ना, ये विक्रय मूल्य पर यानी ये विक्रय मूल्य है, और क्या है इधर क्या है, हानि है। अब ये बताओ हानि कब होगी, जब क्रय मूल्य ज्यादा हो। अगर हानि एक रुपए की है, चार रुपए बेचने में, यानी पांच रुपया खरीदा होगा तभी तो चार रुपया का बेचेगा तो एक रुपया का हानि होगी। अब हानि परसेंट, हानि परसेंट का मतलब क्या, हानि कितनी की है, वन की हुई है, कितने पे, पांच रुपए क्रय मूल्य पे हमेशा होती है हंड्रेड, यानी कितना ट्वेंटी परसेंट की हानि हो गई, ट्वेंटी परसेंट की हानि हो गई, ये तुम्हारा हो गया आंसर। तो question number six, question number six क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर सिक्स कर रहा है कि सोलह वस्तुओं का क्रय मूल्य चौदह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी सोलह वस्तुओं का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य को मैं क्या लिखता हूं, सीपी is equal to चौदह वस्तुओं का किसके इक्वल, चौदह वस्तुओं के किसके, विक्रय मूल्य के, यानी कि एसपी। अब ये बताओ यहां से कर लो, दो आठ सोलह, सात दूनी चौदह, ठीक है। तो सीपी बाई एसपी क्या हो जाएगा, सीपी बाई एसपी तुम्हारा कितना हो जाएगा, तुम्हारा seven by eight, CP by SP तुम्हारा सेवन बाई एट हो गया, ठीक है। अब ये बताओ लाभ कितना, खरीदा सात रुपए में, बेचा आठ रुपए में, लाभ कितना हो गया, लाभ हो गया तुम्हारा, लाभ हो गया एक रुपया का लाभ हो गया। अब ये बताओ तुमसे पूछ रहा है लाभ परसेंट, अब लाभ होगा तो लाभ परसेंट निकालेंगे, लाभ परसेंट क्या होगा, लाभ परसेंट वन बाई कितने में, सीपी, सीपी हमेशा देखो लाभ परसेंट हो या हानि परसेंट हो, डिवाइड जब हमेशा लिखेंगे यहाँ पे क्रय मूल्य लिखते हैं, ठीक है। तो सीपी, सीपी कितना है तुम्हारा सेवन इंटू, ठीक है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, ये तुम्हारा लाभ परसेंट हो जाएगा वन बाई सेवन। अब तुमको ये भी नहीं पता होगा तो देखो मैं एक चीज बताता हूँ, वन बाई सेवन तुम्हारा होता है फोर्टीन पॉइंट टू सेवन परसेंट, ठीक है, fourteen point two seven percent होता है, ठीक है, टू एट परसेंट होता है। या इसी को और लिख सकते हो कि फोर्टीन सही टू अपॉन सेवन परसेंट लिख सकते हो, ठीक है। या डायरेक्ट इस तरह कर लो ना, हंड्रेड बाई सेवन यानी कि चौदह सात अंठानवे, चौदह सही अंठानवे दो सौ अपॉन सेवन परसेंट, इस तरह से भी लिख सकते हो किसी भी तरह से। या तो परसेंटेज पड़े तो डायरेक्ट वन बाई सेवन तुम्हारा ये होता है, ठीक है। और इसके भी लॉजिक मैं तुमको समझा देता हूँ, अगर आ गए तो देखो कैसे याद करते हैं। सात है ना तो चौदह, ऐसे सात का पढ़ा पढ़ लो, सात दूनी चौदह, ठीक है। अब चौदह पढ़ तो लिए, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे चौदह का उल्टा पढ़ लो, कितना हो गया अट्ठाईस। अगर मान लो तुमसे टू बाई सेवन पूछा ना, तो देखो टू बाई सेवन पूछा तो ऐसे कर देना, टू बाई सेवन का तो चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस का डबल कर लो छप्पन, ठीक है। थ्री बाई सेवन कहा ना, देखो इसके भी रूल्स होते हैं, देखो थ्री बाई सेवन का तो चौदह, चौदह का पढ़ा पढ़ लो, ठीक है, चौदह तिया कितना हो गया बयालीस, और बयालीस का पढ़ा डबल कर लो चौरासी, इतना वन बाई सेवन इतना परसेंट होता है, इतना परसेंट, इतना परसेंट। ये जब मैं परसेंटेज कराऊंगा तो वहां पे भी आपको ये चीजें समझाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दो सौ सत्ताईस सौ पचास वस्तुओं का क्रय मूल्य पच्चीस सौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। सत्ताईस सौ पचास वस्तुओं का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य को सीपी लिख रहा हूं, पच्चीस सौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य को सेलिंग प्राइस लिख रहा हूं एसपी, ठीक है। मैं क्रय मूल्य सीपी का मतलब क्या होता है क्रय मूल्य, मैं हर जगह सीपी लिखूंगा, ठीक है। एसपी का मतलब क्या होता है विक्रय मूल्य, तो मैं विक्रय मूल्य ना लिख के मैं क्या लिखूंगा एसपी का लिखूंगा, ठीक है। लाभ के जगह पे मैं क्या लिखूंगा हर जगह पी लिखूंगा, हानि के जगह पे क्या लिखूंगा मैं, हानि के जगह पे एल लिखूंगा, लॉस, ठीक है। फिर उसके जगह पे मैं अंकित मूल्य, अंकित मूल्य के जगह पे मैं क्या लिखूंगा, अंकित मूल्य के जगह पे मैं लिखूंगा तुमको मार्क प्राइस एमपी लिखूंगा, ठीक है। और मैं लिखूंगा डिस्काउंट के जगह पे क्या लिखूंगा, डिस्काउंट के जगह पे मैं सिंबल दूंगा डी, ठीक है। तो अब ये बताओ, अब इसको कैंसिल कर लूं, ये कैंसिल एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, पच्चीस से करूं कैंसिल तो पच्चीस दहा में सौ, और पच्चीस में इसको करूं तो पच्चीस से कहीं पच्चीस, ठीक है, पच्चीस से कहीं पच्चीस, और ये कितना रह गया तुम्हारा पच्चीस यानी कि ग्यारह, ठीक है। तो सीपी बाई एसपी कितना हो जाएगा, CP by SP ten upon eleven. अब ये बताओ हानि होगी कि खरीदा दस रुपए में बेचा ग्यारह रुपए में, तो लाभ होगा एक रुपए का, प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट कितने का एक रुपए का हुआ, प्रॉफिट एक रुपए का हो गया, तो हमें पूछ रहा है प्रॉफिट परसेंट, प्रॉफिट परसेंट निकाल लें, प्रॉफिट या हानि परसेंट, प्रॉफिट प्रॉफिट परसेंट वन पे कितना दस रुपए का, one by ten into hundred यानी कितना तुम्हारा टेन परसेंट का क्या होगा प्रॉफिट होगा। तो इस तरह से क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन बना सकते हो। क्वेश्चन नंबर एट देखो क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर एट बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी एसएससी एग्जाम्स का पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर क्या कर रहा है, बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक है। बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक है। तो अब ये बताओ सीपी बाई एसपी क्या हो जाएगा तुम्हारा, सीपी बाई एसपी तुम्हारा हो जाएगा तीन से कटा लूं, तितली के नौ, तीन चौके बारह, यानी कितना हो गया थ्री बाई फोर। यहां तक समझ में आ गया। अब क्वेश्चन आगे देखो क्या कर रहा है, क्वेश्चन आगे ये कह रहा है अब ये बताओ क्वेश्चन आगे कर रहा है कि जबकि 10 वस्तुओं पर बट 10 वस्तुओं पर बट्टा 5 वस्तुओं के लाभ के बराबर हो, 10 वस्तुओं का बट्टा, बट्टा को मैंने क्या बोला था डिस्काउंट, डिस्काउंट का मतलब डी, 5 वस्तुओं के लाभ के बराबर पी, ठीक है। तो ये बताओ पांच दूनी दस, यानी तुम्हारा क्या हो गया D by P, D by P तुम्हारा कितना हो गया, डी बाई पी तुम्हारा वन बाई टू हो गया। अब देखो क्वेश्चन कर आगे बढ़ो तो क्वेश्चन करा है कि लाभ परसेंट और बट्टा परसेंट में अंतर ज्ञात करो। देखो यहां से ये बताओ लाभ कितने का हुआ, वन परसेंट का, प्रॉफिट कितने का हुआ, वन परसेंट का, ठीक है। तो अरे सॉरी प्रॉफिट वन रुपए का हुआ ना यहाँ पे, ठीक है। तो प्रॉफिट परसेंट हम निकाल देंगे, प्रॉफिट परसेंट वन, क्रय मूल्य सीपी कितना है तुम्हारा थ्री इंटू हंड्रेड, यानी हंड्रेड वन बाई थ्री यानी कि thirty three point three three percent. अगर किसी को प्रॉब्लम है तो मैं बता देता हूँ, वन बाई थ्री कितना होता है साढ़े तैंतीस, thirty three point three three percent होता है, ठीक है। तो इस तरह से ये तुम्हारा हो गया। अब इधर देखो, अब हमें चाहिए परसेंटेज तो पता गया, परसेंटेज लाभ परसेंट तो पता चल गया, प्रॉफिट परसेंट, बट्टा परसेंट कैसे निकालेंगे। अब सिंपल सा चीज देखो, हमारे पास सीपी है, ये सीपी मतलब क्या, क्रय मूल्य, हमारे पास क्या है विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य को क्या बोलते हैं एसपी, ठीक है। अब दो, तीसरा क्या आ जाता है तुम्हारा, देखो तीसरा आता है डिस्काउंट। डिस्काउंट किस पे होता है, अंकित मूल्य पे होता है, अंकित मूल्य, अंकित मूल्य जिसको बोलते हैं मार्क प्राइस। अब ये बताओ यहां से क्रय मूल्य कितना है तीन, विक्रय मूल्य कितना है तुम्हारा चार, ठीक है, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य कितना है चार। अब ये बताओ लाभ दोनों के बीच कितना है एक रुपए का, लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ पे लाभ कितने का है दो रुपए का, ठीक है, यहाँ पे लाभ दो रुपए का है। अब ये बताओ सिंपल सा चीज, ये बताओ यहां तक तो क्लियर है, किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, मैं अकॉर्डिंग टू मेरे अकॉर्डिंग डाउट नहीं होना चाहिए। ये बताओ जब भी देखो विक्रय मूल्य पे हमेशा अंकित मूल्य निकाली जाएगी, ठीक है। तो ये बताओ, अब ये बताओ एक देखो दो रुपए हो लाभ एक रुपए का है, अगर प्रॉफिट दो रुपए का तो डिस्काउंट कितने का है हाफ का। अगर प्रॉफिट एक रुपए, देखो प्रॉफिट दो रुपए का है तो डिस्काउंट कितने का है, प्रॉफिट दो रुपए का है तो डिस्काउंट है हाफ, मतलब एक रुपए का। अगर प्रॉफिट एक रुपया, यहाँ पे प्रॉफिट कितना हो गया एक रुपया, तो डिस्काउंट कितने का होगा इसका, अगर ये हाफ हो गया तो इधर भी हाफ, क्लियर है बात, वन बाई टू का। अब ये बताओ तो डिस्काउंट कितने का मिला वन बाई सॉरी तो डिस्काउंट कितने का मिला वन, डिस्काउंट मिला तुमको वन बाई टू यानी कि पॉइंट फाइव। अगर ये पॉइंट फाइव है तो अंकित मूल्य कितना हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव। अब हम डिस्काउंट परसेंट पढ़े ना, डिस्काउंट परसेंट क्या होता है डी अपॉन अंकित मूल्य, अंकित मूल्य, अंकित मूल्य इंटू हंड्रेड। डी पता चल गया कितना है पॉइंट फाइव, डी पॉइंट फाइव है ना, अंकित मूल्य कितना है फोर पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड, यानी कि पांच नवा पैंतालीस, one by nine into hundred. अब देखो किसी को अगर नहीं पता है तो वन बाई नाइन तुमको होता है, देखो अगर नौ है तो यहाँ पे eleven point one percent, eleven point one one percent होता है, ठीक है।
अगर टू बाई नाइन होता तो मल्टीप्लाई कर दो twenty two point two two percent, ठीक है, इलेवन इसमें मल्टीप्लाई कर दिया करो, ठीक है। तो इस तरह से, तो अब ये बताओ यहाँ पे क्या हो गया तुम्हारा eleven point one one percent. अब ये पूछ रहा है क्या, लाभ percent P percent minus D percent, P percent कितना है तुम्हारा इतना thirty three point three three minus ये तुम्हारा इलेवन पॉइंट वन वन, यानी तुम्हारा कितना मिल गया twenty two point two two percent answer हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कर रहा है, same question previous question number eight के ही जैसा, लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कर रहा है बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य, देखो बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य किसके इक्वल बराबर है, नाइन वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, नाइन इंटू क्या एस पी, क्लियर है बात। अब जबकि देखो तो चलो यहां से, ठीक है, जबकि जबकि आठ वस्तुओं का बट्टा, आठ वस्तुओं का बट्टा को मतलब डिस्काउंट छह वस्तुओं के लाभ के बराबर सिक्स इंटू पी, लाभ को मैं क्या मानता हूं पी, ठीक है। तो ये बताओ सीपी बाई एसपी क्या हो जाएगा, सीपी बाई एसपी तितली के नौ, तीन चौके बारह, यानी कितना हो गया थ्री बाई फोर, ठीक है। यहाँ से प्रॉफिट कितना मिला, प्रॉफिट एक रुपए का मिला, क्यों, क्योंकि तीन रुपया का खरीदा और चार रुपए में बेचा, तो प्रॉफिट परसेंट निकाल दूंगा। प्रॉफिट परसेंट क्यों निकालूंगा, प्रॉफिट परसेंट और बट्टा परसेंट में अंतर क्या होगा, तो profit percent one by three into क्या हंड्रेड, वन सीपी क्या होता है थ्री है तो थ्री, यानी कि thirty three point three three percent. अब इधर देखो इस पार्ट में क्या कर रहा है, अब यहां से मैं निकालूं दो तीन छह, दो चौके आठ, यानी क्या कर रहा है four D is equal to three P, यानी कि डी डिस्काउंट बाई लाभ इज इक्वल टू क्या थ्री बाई फोर। यहां तो कोई दिक्कत है, कोई नहीं दिक्कत है। अब देखो हमें क्या निकालना है, डिस्काउंट परसेंट निकालना है। अगर डिस्काउंट परसेंट निकालना है तो हमें चाहिए क्या, देखो डिस्काउंट परसेंट का मतलब होता है डी अपॉन अंकित मूल्य, अंकित मूल्य इंटू क्या हंड्रेड, ठीक है। तो डी तो पता है लेकिन अंकित मूल्य नहीं पता है। तो अब देखो हमारे पास सीपी पता है, क्रय मूल्य पता है, विक्रय मूल्य भी पता है। विक्रय मूल्य कितना है, तो विक्रय मूल्य को एसपी लिखता हूं, तो विक्रय मूल्य। अब अंकित मूल्य हम फाइंड आउट करते हैं, देखो कैसे करेंगे। क्रय मूल्य कितना है तुम्हारा, देखो यहाँ पे दिया हुआ क्रय मूल्य तीन है, विक्रय मूल्य कितना है तुम्हारा चार है, ये ये देखो क्रय मूल्य तीन है, विक्रय मूल्य चार है। अब ये बताओ, अब सिंपल सा चीज बताओ, देखो यहाँ पे कितने रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, एक रुपए का ना हो रहा है। देखो यहाँ पे देखो डिस, देखो प्रॉफिट चार रुपए है, यहाँ पे देखो चार रुपए पे डिस्काउंट कितना है थ्री का, देखो चार रुपए प्रॉफिट पे डिस्काउंट कितना का थ्री का, एक रुपए प्रॉफिट पे कितना का डिस्काउंट होगा three by four into D, three by four into D. Clear है किसी को अगर कोई प्रॉब्लम है? अगर या तो इस तरह से कर लो, इसका थ्री बाई फोर डिस्काउंट है, यानी कि फोर का थ्री बाई फोर डिस्काउंट है, यानी तुम्हारा देखो अगर तुमको किसी को कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो देखो मैं इस तरह से बताता हूं, जैसे देखो ये तुम्हारा ये हो गया। अब देखो कह रहा है तुम्हारा कि ये बताओ एक रुपए है, लेकिन यहाँ पे प्रॉफिट देखो, यहाँ से सोचो कैसे थिंकिंग लगाओगे। देखो ये वाला चीज मैं इधर निकालता हूँ, देखो डी बाई पी कितना है तुम्हारा थ्री बाई फोर, ठीक है। अभी बताओ रियल में तुम्हारा एक रुपए का प्रॉफिट है, लेकिन यहाँ पे कितने दोगे चार रुपए का प्रॉफिट। हम इसको चार से मल्टीप्लाई कर दें तो चार रुपए का इधर प्रॉफिट मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इधर भी करेंगे, ठीक है। चार रुपए पे डिस्काउंट कितना है तीन रुपए, यहाँ पे तीन रुपए का डिस्काउंट है, डिस्काउंट अगर ये सोलह है तो ये कितना हो जाएगा उन्नीस, तीन रुपया ज्यादा होगा अंकित मूल्य, यानी डिस्काउंट परसेंट तुम्हारा क्या हो जाएगा, देखो डिस्काउंट तीन रुपया कितने पे, अंकित मूल्य कितना है उन्नीस इंटू हंड्रेड, थ्री बाई उन्नीस इंटू हंड्रेड तुम्हारा कितना हो जाएगा, ये तुम्हारा करोगे मल्टीप्लाई तो fifteen point seven nine percent आ जाएगा, फिफ्टीन पॉइंट सेवन। अब हमें क्वेश्चन क्या करा है, P percent minus D percent, लाभ का परसेंट और डिस्काउंट का परसेंट का अंतर निकालो। तो पी परसेंट कितना है तुम्हारा, ये है thirty three point three three percent minus ये तुम्हारा कितना है फिफ्टीन पॉइंट सेवन नाइन परसेंट, इसको घटाओगे तो तुम्हारा कितना आ जाएगा, तुम्हारा सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। अगर यहाँ पे फिर से किसी को प्रॉब्लम है तो देखो सिंपल सा चीज, हमारे पास क्रय मूल्य तीन रुपए है, विक्रय मूल्य चार रुपए है, लेकिन यहाँ पे देखो कह रहा है कि चार रुपए की प्रॉफिट हो रही है, लेकिन यहाँ पे तो एक रुपए की चार रुपए के हो रहे, तो चार से सभी जगह मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दो, ये बारह हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा सोलह। अगर ये सोलह हो गया तो अंकित मूल्य तीन रुपए डिस्काउंट है, यानी अंकित मूल्य कितना का हो, होना चाहिए उन्नीस का, क्योंकि अंकित मूल्य हमें अगर किसी को प्रॉब्लम है तो ये चीज मैं बता देता हूँ। जैसे देखो डिस्काउंट जो होता है, ठीक है, जैसे देखो यहाँ पे मैं बताता हूँ तुमको, अगर सेलिंग प्राइस, अगर डिस्काउंट जो होता है वो क्या होता है तुमको मार्क प्राइस माइनस एसपी होता है, ठीक है। अगर तुम्हारा तो ठीक है, अगर सेलिंग प्राइस दी हुई है तो इधर ला देखो डिस्काउंट क्या होता है तुम्हारा, देखो मैं तुमको बताता हूँ। जैसे देखो अगर किसी को प्रॉब्लम्स आ रही है, अगर देखो यहाँ पे समझो बात, डिस्काउंट कब होता है, डिस्काउंट का मतलब क्या है कि तुम्हारे पास मार्क प्राइस, मार्क प्राइस क्या है तुमको सौ रुपए, मतलब जैसे कोई शॉप पे जाते हो तुम कहते हो कि भाई ये चीज सौ रुपए, तो देखते हो तुम उस पर लिखा होता है सौ रुपए, लेकिन कभी कभी वो क्या करता है, वो तुमको क्या कर लेता है, कभी कभी वो कहता है कि भाई हमारे पास क्या है कि सौ रुपए, देखो जैसे तुम शॉप पे गए, सिंपल सा वर्डिंग में शॉप पे गए, तुम बोल तुमने कोई नमक का पैकेट मांगा, वो बीस रुपए लिखा होता है, उसने बोला कि नहीं भाई हम क्या करते हैं इसको दस बीस रुपए के बदले अठारह रुपए में देंगे, तो यानी कि दो रुपए का डिस्काउंट मिल गया। सेम उसी तरह यानी कि तुम अगर यहाँ से एसपी पता है, विक्रय मूल्य पता है, अगर अंकित मूल्य निकालना है डिस्काउंट तीन रुपए का तो जोड़ दो, अंकित मूल्य निकल जाएगा, ठीक है। अगर सिंपल सा चीज यहाँ से देखो सेम वही चीज है यार कि देखो यहाँ पे ये बताओ, अगर डिस्काउंट, डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, डिस्काउंट होता है मार्क प्राइस मतलब अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है। अगर तुमको मार्क प्राइस निकालना है, अंकित मूल्य निकालना है तो इधर इसको ला दो तो जोड़ दो तो डी प्लस एस पी, तो वही चीज है, एस पी गिवन थी, डी भी पता था तो इसमें जोड़ दी उन्नीस आ गया। ऐसे क्वेश्चन को आप डरो मत, ठीक है, आराम से कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि बहत्तर वस्तुओं को बेचने पर एक आदमी ने नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य की हानि होती है। देखो क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस में आते हैं, ऐसे क्वेश्चन को समझना कैसे चाहिए। नाइन वस्तुओं के विक्रय मूल्य की हानि होती है ना, तो देखो हम क्या बोलेंगे कि वन वस्तु का विक्रय मूल्य, अगर यहाँ पे विक्रय मूल्य दिया है, यहाँ पे विक्रय मूल्य दिया है तो विक्रय मूल्य मानेंगे। वन वस्तु का विक्रय मूल्य कितना हो गया तुम्हारा, एक रुपया हम मानेंगे, ठीक है, ये मानेंगे लेट, ठीक है। तो अब ये बताओ नाइन वस्तुओं का विक्रय मूल्य कितना हो, देखो हानि नाइन वस्तुओं का हानि नाइन, हानि कितना हो जाएगा तुम्हारा, हानि यानी कि लॉस तुम्हारा कितना हो गया नाइन रुपया। एक वस्तु की कीमत एक रुपया है तो नाइन वस्तु की कीमत नाइन रुपया, यानी हानि कितनी हो रही है नाइन रुपए की। और बेचना कितना है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू वस्तुओं को बेचने पर, यानी कि तुम्हारा सेवेंटी टू वस्तुओं के बेचने पर विक्रय मूल्य कितना मिल गया तुम्हारा, सेवेंटी टू वस्तुओं का विक्रय मूल्य कितना मिलेगा तुम्हारा, क्योंकि एक वस्तु का एक रुपया विक्रय मूल्य है तो सेवेंटी टू वस्तु होगा तो सेवेंटी टू रुपए। अब ये बताओ तुमको क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा तुम्हारा, घटा देते हैं क्रय मूल्य जोड़ेंगे क्योंकि हानि हो रही है ना, तो हानि seventy two plus nine, seventy two plus nine यानी तुम्हारा क्या हो जाएगा एटी वन रुपए। अब क्यों जोड़ेंगे, क्योंकि यार हानि तभी होगी जब ज्यादा में खरीदेगा और बेचेगा कम में, ठीक है, यानी इसमें जोड़ देंगे। अब ये बताओ तुमको हानि परसेंट, हानि परसेंट आसानी से निकालोगे। हानि परसेंट क्या होता है, हानि, हानि कितना की है, नौ रुपए की हानि है, कितने पे, एक, एक, इक्यासी रुपए पे इंटू हंड्रेड, यानी कि तुम्हारा क्या हो जाएगा one by nine into hundred. मैंने अभी बताया था वन बाई नाइन कितना होता है तुम्हारा, इलेवन पॉइंट इलेवन परसेंट होता है, ठीक है। अगर वन बाई नाइन है तुम्हारा eleven point one one percent होता है, ठीक है। या इसी को लिख सकते हो इलेवन सही वन अपॉन नाइन परसेंट, ठीक है। या इसी को सिंपल भाग कर लो हंड्रेड बाई नाइन में इलेवन सही वन अपॉन नाइन परसेंट, यानी कि ग्यारह निन्यानवे plus one hundred by nine percent. इस तरह से तुम्हारा क्या हो गया। बहत्तर वस्तुओं को बेचने पर एक आदमी को नाइन वस्तुओं के विक्रय मूल्य का लाभ होता है। देखो वस्तुओं के विक्रय मूल्य का लाभ होता है ना, तो यानी कि देखो हम मान लेंगे कि एक वस्तु, ठीक है, का विक्रय मूल्य, अगर विक्रय मूल्य दिया, दिया हुआ है तो विक्रय मूल्य मानेंगे कितना है, एक रुपया है, ठीक है। तो ये बताओ नाइन वस्तुओं के विक्रय मूल्य पर लाभ होता है, यानी कि लाभ तुम्हारा कितना हो गया, लाभ हो गया तुम्हारा नाइन रुपए, नाइन वस्तुओं का पे लाभ होता है तो नाइन रुपए। अब, अब ये देखो एक वस्तु की कीमत एक रुपए तो बहत्तर वस्तुओं की कीमत कितनी हो जाएगी, बहत्तर रुपए, यानी कि विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, विक्रय मूल्य तुम्हारा कितना हो जाएगा बहत्तर रुपए। क्लियर है बात। अब देखो तो तुम्हारा ये बताओ क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, क्रय मूल्य का मतलब क्या, सीपी कितना हो जाएगा, सीपी, ये एसपी दिया हुआ है, ये प्रॉफिट दिया हुआ है, ठीक है, ये सीपी है, ठीक है, ओ सॉरी ये एसपी है, ठीक है। तो ये बताओ क्रय मूल्य कितना हो जाएगा। देखो मैंने किसी भी चीज को हमने क्या किया, नौ रुपये लाभ पे बेचा, ठीक है, और विक्रय मूल्य कितना था तुम्हारा बहत्तर रुपया, यानी खरीदा कितने में होंगे, कम में खरीदोगे, यानी कि बहत्तर माइनस नाइन, तभी तो लाभ होगा, कम में खरीद के ज़्यादा में बेचोगे तो बहत्तर माइनस नाइन तुम्हारा कितना हो जाएगा तिरसठ रुपये। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है कि लाभ परसेंट बताओ, तो लाभ कितना का हुआ, नौ नौ रुपये का लाभ कितने पे, सिक्सटी थ्री पे इंटू क्या हंड्रेड, यानी तुम्हारा कितना हो जाएगा one by seven into hundred, one by seven into hundred तुम्हारा कितना हो जाएगा चौदह सही दो अपॉन सेवन परसेंट। डिवाइड कर लो हंड्रेड बाई सेवन को कर लोगे ना तो चौदह बाई ये तो, या तो याद भी रख लो वन बाई सेवन कितना होता है साढ़े चौदह परसेंट होता है, टू अपॉन सेवन परसेंट, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी क्वेश्चन सेम ही है बट थोड़ी सी क्या है इसमें चेंजिंग। देखो बहत्तर वस्तुओं को बेचने पर एक आदमी को नौ वस्तुओं के क्रय मूल्य का लाभ होता है। देखो यहाँ पे अब क्रय मूल्य आ गया ना, तो हम मानेंगे कि एक वस्तु का क्रय मूल्य यानी सीपी कितना है तुम्हारा, एक रुपये है, यानी कि यहाँ पे क्या है तुम्हारा क्रय मूल्य है एक रुपये, ठीक है। तो ये बताओ नाइन वस्तुओं के क्रय मूल्य पे कितने का लाभ होता है, लाभ होता है ना, तो लाभ कितना हो गया, लाभ कितना हो गया तुम्हारा, नौ वस्तुएं हैं यानी कि नाइन रुपया। अब ये बताओ सीपी क्या हो जाएगा तुम्हारा, क्रय मूल्य क्या होगा, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य देखो बहत्तर वस्तुएं हैं तो बहत्तर एक वस्तुओं की कीमत क्या है एक रुपये, तो बहत्तर वस्तुओं की कीमत कितनी हो जाएगी बहत्तर रुपये। अब ये बताओ एसपी क्या होगा, यानी कि विक्रय मूल्य क्या होगा, विक्रय मूल्य होगा, ये बताओ लाभ कमा रहा है, खरीदा बहत्तर में, लाभ कमा रहा है नौ रुपये का, तो यानी कि बहत्तर प्लस नाइन, बहत्तर प्लस नाइन तभी बेचेगा ज़्यादा में, तभी तो लाभ मिलेगा। अब बहत्तर प्लस नाइन तुम्हारा कितना हो जाएगा, बहत्तर प्लस नाइन नौ दो ग्यारह, सात एक आठ, ठीक है। लेकिन हमें क्या करना, लाभ परसेंट ज्ञात करना है, इसको निकालो ना निकालो कोई फर्क नहीं पड़ता। लाभ परसेंट कितना हो गया, देखो नौ रुपये का लाभ हुआ कितने पे, बहत्तर रुपये पे, क्योंकि यहाँ पे सीपी होता है इंटू हंड्रेड, यानी तुम्हारा कितना हो गया one by eight into hundred. अभी मैंने तुमको हज़ार बार बोला था वन बाई एट कितना होता है तुम्हारा, वन बाई एट तुमको अगर किसी को पता है तो साढ़े बारह परसेंट होता है। क्यों? क्योंकि one by four twenty five percent होता है, तो इसका भी हाफ कर लो तो साढ़े बारह परसेंट, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट लिखना है तो लिख दो, या तो तुम ऐसे भी लिख सकते हो ट्वेल्व सही वन अपॉन, ठीक है, टू परसेंट, साढ़े बारह परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये एसएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है मेंस में, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जैसे देखो इस क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि दस मोमबत्ती को बेचने पर एक आदमी को थ्री पेन के विक्रय मूल्य का फायदा होता है। क्लियर है बात, ठीक है। हमारे पास क्या है मोमबत्ती, और तुम्हारे पास क्या है तुम्हारा पेन, ठीक है, ये क्लियर है। देखो कर दस मोमबत्ती को बेचने पर एक आदमी को थ्री पेन के विक्रय मूल्य का फायदा होता है, जबकि दस पेन को बेचने पर चार मोमबत्ती के विक्रय मूल्य का नुकसान होता है। एक जगह फायदा होता है मोमबत्ती को बेचने पे पेन का, और दूसरी बार पेन को बेचने पे मोमबत्ती का नुकसान होता है। हानि परसेंट और लाभ परसेंट की कीमत बराबर है, यानी कि loss percent is equal to profit percent की कीमत क्या है, बराबर है, ठीक है। और मोमबत्ती का क्रय मूल्य, मोमबत्ती का क्रय मूल्य पेन के क्रय मूल्य से आधा है, यानी कि देखो सीपी, सीपी दिया हुआ है ना, मोमबत्ती का क्रय मूल्य पेन के क्रय मूल्य से आधा है, तो हम इसको अगर x मानेंगे तो इसको x, देखो हम इसको डायरेक्ट हम क्या मानते हैं टू एक्स, इससे आधा है मोमबत्ती की कीमत यानी सीपी क्रय मूल्य यानी कि x। तुम ऐसे भी कर सकते हो, इसको x मान के इसको x बाई टू भी मान सकते हो, लेकिन हम क्या फ्रैक्शन को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, इसको टू एक्स करेंगे तो इसका हाफ कितना हो जाएगा x, ठीक है। ये सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं, ठीक है। अब ये बताओ अब क्या है, तुमको यहाँ तक तो क्वेश्चन कर रहा है, तो मोमबत्ती और पेन का विक्रय मूल्य का अनुपात ज्ञात कर, तो हम क्या मान लेते हैं ये ये क्रय मूल्य है, हम कर लेते हैं कि विक्रय मूल्य क्या है, तो इनका ए मोमबत्ती का ए है और पेन का क्या है, बी है, तो हमें यही फाइंड आउट करना है कि ए बाई बी क्या होगा, इसका विक्रय मूल्य का अनुपात क्या होगा, ठीक है। अब ये देखो क्वेश्चन समझो, अब क्वेश्चन क्या कर रहा है हमारे पास, देखो क्वेश्चन ये बताओ, दस मोमबत्ती को बेचने पर थ्री पेन के विक्रय मूल्य का फायदा होता है, ठीक है। दस मोमबत्ती है ना, हम मान लेते हैं कि एक मोमबत्ती को बेचने में एक रुपये का फायदा होता है, दस मोमबत्ती को बेचने, देखो एक्स मोमबत्ती है ना, यहाँ पे एक्स, ठीक है, एक्स मोमबत्ती है तो टेन एक्स हो जाएगा, टेन एक्स क्या हो जाएगा उसका क्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है। अगर किसी को पता नहीं है तो देखो फिर से मैं एक बार समझाता हूँ, दस मोमबत्ती को बेचने पर एक आदमी को थ्री पेन के विक्रय मूल्य का फायदा होता है। देखो सिंपल सा चीज़ है, कितने हैं, दस मोमबत्ती हैं, ठीक है, क्रय मूल्य एक मोमबत्ती को एक्स, एक मोमबत्ती एक्स है, ठीक है, तो टेन एक्स उसका क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। क्योंकि अगर हम मानते हैं कि एक मोमबत्ती की कीमत की एक रुपये एक रुपये है तो दस मोमबत्ती की दस, लेकिन यहाँ पे क्रय मूल्य कितना है, एक मोमबत्ती की क्रय मूल्य एक्स है तो दस मोमबत्ती की क्रय मूल्य कितनी हो जाएगी, दस एक्स। क्लियर है बात, यहाँ पे समझ लो, ठीक है। अब सिंपल सा चीज ये बताओ, क्रय मूल्य तुम्हारा दस एक्स है, लाभ, लाभ बताओ, लाभ क्या, लाभ कितना होगा, थ्री पेन, देखो थ्री पेन के विक्रय मूल्य पे फायदा होता है, थ्री पेन, पेन कितने हैं तुम्हारा, देखो ठीक है, थ्री पेन, थ्री पेन है, और कितने विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कितना है, विक्रय मूल्य पेन का, पेन का विक्रय मूल्य बी है, यानी कि थ्री बी हो गया, इतना का फायदा होता है, ये तुम्हारा फायदा होता है। क्लियर बात। थ्री पेन, देखो क्वेश्चन करा कि थ्री पेन का फायदा होता है, पेन तुम्हारा थ्री है और फायदा कितना, विक्रय मूल्य का, यानी विक्रय मूल्य पेन का कितना है, बी है, यानी कि थ्री बी हो गया, ठीक है। अब ये बताओ लाभ परसेंट निकल जाएगा, प्रॉफिट परसेंट निकल जाएगा, कितना, थ्री बी डिवाइडेड बाई क्रय मूल्य टेन एक्स इंटू क्या हो जाएगा, हंड्रेड, ठीक है। यहाँ तक तो हमारा काम हो गया। नेक्स्ट आगे कॉन्सेप्ट बढ़ाते हैं, देखो क्वेश्चन क्या कर रहा है, फिर क्या कर रहा है आगे देखो, दस पेन को बेचने पर, दस पेन को बेचने पर, ठीक है। अब ये बताओ क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य पेन, पेन कितने हैं, टू एक्स है ना, अगर दस, दस पेन को बेचना है ना, दस पेन को बेचना है, एक पेन की कीमत मान लेते हैं दो एक्स रुपये है, तो दस पेन की कीमत दस इंटू टू एक्स है, क्योंकि पेन तो टू एक्स है, तो बीस एक्स हो जाएगा, दस इंटू टू एक्स यानी कि तुम्हारा क्या हो जाएगा, बीस एक्स हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्यों टेन एक्स लेते, क्योंकि ये एक्स था, ठीक है, यहाँ पे पेन को बेच रहे हैं तो पेन की टू एक्स है, इसीलिए हमने ट्वेंटी एक्स ले लिया, ठीक है। अब ये बताओ चार मोमबत्ती के विक्रय मूल्य के, मोमबत्ती चार, देखो विक्रय मूल्य का नुकसान होता है, नुकसान यानी कि हानि, हानि कितना हो गया, चार मोमबत्ती का चार, और विक्रय मोमबत्ती की विक्रय मूल्य कितनी है, ए, यानी कि फोर ए, तो हानि परसेंट कितना हो जाएगा, हानि परसेंट कितना हो जाएगा तुम्हारा four A divided by twenty x into hundred. Condition यहाँ पे दिया हुआ था कि लाभ परसेंट और हानि परसेंट इक्वल हैं, यानी ये इक्वेशन फर्स्ट और ये इक्वेशन सेकंड दोनों क्या है, इक्वल है, वन is equal to two, क्योंकि क्वेश्चन ये कर रहा है कि लाभ परसेंट और लॉस पर ये देखो एल फॉर हानि, हानि परसेंट और लाभ परसेंट दोनों क्या है, इक्वल है। तो three B divided by ten x into hundred is equal to four A into hundred divided by क्या, ट्वेंटी एक्स। हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, एक्स से एक्स, दस दूनी बीस, ठीक है। तो ये देखो तुम्हारा कितना हो जाएगा, six B is equal to four A, ठीक है, दो से कटा लो, दो दूनी चार, दो तीन छः, तो three B is equal to A, तो A by B is equal to क्या, रुक जाओ यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या हो जाएगा, ए बाई बी क्या हो जाएगा, रुक जाओ, दो three B is equal to two A हो गया, यहाँ पे टू है ना, टू ए, तो A by B is equal to two by three, ओ क्या हो जाएगा, बी तुम्हारा थ्री है ना, तो थ्री बाई टू, ठीक है। देखो three B is equal to two A, तो ए बाई बी क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कर रहा है, देखो क्वेश्चन ऐसे कर रहा है कि जब एक वस्तु को आठ सौ रुपये में बेचा जाता है, मान लेते हैं हमारे पास आठ सौ रुपये में बेचा जाता है, ये क्या है, एसपी है, बेचा जाता है, तो उससे मिलने वाला लाभ, तो इससे जो लाभ मिलेगा, ठीक है, लाभ किस पे मिलता है, क्रय मूल्य पे मिलता है ना, क्रय मूल्य पे मिलता है लाभ, ठीक है। उससे मिलने वाला लाभ दो सौ पचहत्तर रुपये में, उससे मिलने वाला लाभ, ठीक है, जब वस्तु को दो सौ पचहत्तर रुपये में बेचा जाए, मान लेते हैं कि ये एस पी वन है, दूसरा क्या है, एस पी टू है। अब क्या उस वस्तु को दो सौ पचहत्तर रुपये में बेचा जाए, ठीक है, तो उससे होने वाला हानि का बीस गुना है, यानी कि ये जो यहाँ पे लाभ हो रहा है और यहाँ पे जो हानि हो रहा है, अगर हानि को हम एक्स मानते हैं तो लाभ कितने का हो रहा है तुम्हारा, बीस गुना, इसका बीस गुना यानी कि ट्वेंटी एक्स का, ठीक है। यहाँ तक तो किसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। अब ये बताओ सीपी क्या होता है, सीपी अगर लाभ के केस में क्या होता है, सीपी लाभ के केस में तुम्हारा क्या होता है, सीपी देखो लाभ के केस में तुम्हारा कम में खरीदना होता है, यानी कि तुम्हारा होता है एसपी माइनस प्रॉफिट, ठीक है, प्रॉफिट। अगर लॉस के केस में देखा जाए तो एसपी प्लस लॉस, ठीक है। तो अब ये बताओ हम सीपी को इक्वल कर दें, सीपी को इक्वल कर देते हैं तो इधर सीपी क्या हो जाएगा तुम्हारा 800 माइनस क्या हो जाएगा ट्वेंटी एक्स। क्यों मैं किया हूं, क्योंकि तुमको लाभ बराबर क्या होता है, लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य मूल माइनस क्रय मूल्य, ठीक है। तो क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा तुम्हारा, क्रय मूल्य हो जाएगा तुम्हारा विक्रय मूल्य माइनस लाभ, विक्रय मूल्य माइनस लाभ, तो विक्रय मूल्य इतना है और लाभ इतना है, इधर उसके अपोजिट हो जाएगा दो सौ पचहत्तर प्लस एक्स, क्योंकि हानि हो रहा है, ठीक है, ये इस पे, इस वाले पे लगा लेना। तो अब ये बताओ इसको सोल्व करते हैं, सोल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा तुम्हारा, देखो इसको इधर लाते हैं इक्कीस एक्स इज इक्वल टू ये तुम्हारा कितना हो जाएगा, इक्कीस एक्स इज इक्वल टू आठ सौ माइनस दो सौ पचहत्तर, इक्कीस एक्स इज इक्वल टू तुम्हारा कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है, पाँच सौ पच्चीस। तो एक्स तुम्हारा कितना हो जाएगा पाँच सौ पच्चीस बाई इक्कीस, पाँच सौ पच्चीस बाई इक्कीस तुम्हारा क्या हो गया, पाँच सौ पच्चीस बाई इक्कीस तुम्हारा ये हो जाएगा, देखो इक्कीस दूनी बयालीस, ठीक है, इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस पाँच एक्स मिल गया, एक्स कितना मिल गया ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव एक्स क्या हो गया, एक्स तुम्हारा इधर हानि है, देखो सिंपल सा चीज ट्वेंटी फाइव परसेंट मिल गया ना, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन ये कर रहा है कि ज्ञात करो कि ट्वेंटी परसेंट का लाभ कमाने के लिए वस्तु को किस कीमत पर बेचा जाए, ठीक है। कि ज्ञात करो कि वस्तु को लाभ ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी परसेंट का लाभ कमाने पे लाभ कितना है तुम्हारा ट्वेंटी परसेंट। अब तो हमें लाभ परसेंट पता है ना, तो हम क्या करते हैं इसकी किसी तरह क्रय मूल्य ज्ञात कर लेते हैं। अगर देखो क्रय मूल्य कैसे पता चलेगा, अगर एक्स ट्वेंटी फाइव है ना तो देखो इसमें जोड़ देंगे तो क्रय मूल्य मिल जाएगा इधर वाले में, क्योंकि क्रय मूल्य यहाँ पे देख लो बेचा गया दो सौ पचहत्तर में, जोड़ देंगे एक्स, एक्स ट्वेंटी फाइव यानी कि दो सौ पचहत्तर प्लस ट्वेंटी फाइव यानी कितना तीन सौ, सी पी कितना मिल गया तीन सौ। इधर भी कर सकते थे लेकिन ट्वेंटी एक्स करके करना पड़ेगा। तो अब देखो तुमको पता है ना कि लाभ परसेंट क्या होता है, लाभ, ठीक है। अब क्वेश्चन कर रहा है कि वस्तु को किस कीमत पर बेचा जाए। देखो बेचने की बात की जा रही है, देखो अब बेचने की बात की जा रही है तो तुमको कितना कह रहा है, देखो ये वाला चीज़ है ना, एसपी क्या होता है, एसपी होता है तुम्हारा सीपी इंटू हंड्रेड प्लस लाभ प्रॉफिट परसेंट डिवाइडेड बाई हंड्रेड, या डायरेक्ट तुम कर सकते थे कि सीपी कितना है तीन सौ इंटू एक सौ बीस hundred plus twenty by hundred, यानी दो से दो जीरो यानी कि तीन सौ साठ रुपये पे उसको बेचा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसी तरह का क्वेश्चन है बट लेकिन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन ये कर रहा है कि एक वस्तु को इतना रुपए पे बेचने पर, मतलब एसपी कितना है तुम्हारा सात सौ सत्रह रुपये है, ठीक है, एस पी वन मतलब विक्रय मूल्य है। लाभ बेचने मिलने वाला लाभ उस वस्तु को मान लेते हैं हम सीपी क्रय मूल्य, यहाँ पे विक्रय मूल्य और यहाँ पे क्या है क्रय मूल्य, क्योंकि क्रय मूल्य पे ही लाभ मिलेगा ना। पाँच सौ सत्ताईस रुपये में बेचकर मिलने वाले हानि से उसी वस्तु को पाँच सौ सत्ताईस रुपये में बेचकर, पाँच सौ सत्ताईस रुपये मतलब एस पी टू विक्रय मूल्य बेच बेचकर इतना परसेंट ज़्यादा है। मतलब क्वेश्चन आगे देखो, को फिर से पढ़ रहा हूँ, एक व्यक्ति को सात सौ सत्तर, सात सौ सत्रह रुपये में बेचने पर मिलने वाला लाभ उस वस्तु को इतने रुपए में बेचने पर मिलने वाला हानि से इतना है। देखो हानि कित इतना इतना ज़्यादा है, यानी कि देखो ये तुम्हारा कितना किसके इक्वल होता है, मैंने तुमको अभी बताया था, अगर नहीं पता है तो देखो ये तुम्हारा होता है वन बाई नाइन के इक्वल, वन बाई नाइन होता है तुम्हारा साढ़े इतना परसेंट होता है, ठीक है। तो अब देखो वन बाई नाइन ये तो तुम्हारा ये हो गया। अब ये बताओ तुम अपने से सोचो, अगर तुम्हारा देखो अगर हानि का हानि से ज़्यादा है ना, अगर ज़्यादा है, अगर ये हानि होगा, ठीक है, तो इसमें से ज़्यादा यानी कि प्लस वन एक कर दो यानी कि दस होगा लाभ वाला, ये यानी कि ये वाला जो होगा दस होगा और ये वाला कितना हो जाएगा तुम्हारा नौ होगा, ठीक है। क्लियर है, कोई दिक्कत है इसमें? मेरे अकॉर्डिंग कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। जैसे देखो सिंपल सा ये वन बाई नाइन से ज़्यादा है ना, वन बाई नाइन से ज़्यादा है कितना, यानी कि ये अगर ये नाइन है तो वो टेन होना चाहिए, एक ज़्यादा है यानी कि दस, ठीक है। तो ये ये बताओ, अब मैंने अभी तुमको बताया था, अब देखो इस तरह से कर सकते हो दोनों। अब क्या कर सकते हैं हम डायरेक्ट अगर शॉर्ट अप्रोच बताएं तो दोनों का डिफरेंस ले लो, दोनों का डिफरेंस कितना सात सौ सत्रह माइनस पाँच सौ सत्ताईस, सात सौ सत्रह माइनस पाँच सौ सत्ताईस कितना हो गया एक सौ नब्बे, और एक सौ नब्बे को कितने भागों में बांटना है, Ten is to nine, ten is to nine, ये तुम्हारा लाभ है और इधर वाला तुम्हारा ये लाभ है, लाभ है प्रॉफिट, और ये कितना है तुम्हारा लॉस है, ठीक है, ये लॉस यानी कि हानि है, ठीक है। अब ये बताओ उन्नीस पार्ट, उन्नीस पार्ट, उन्नीस पार्ट किसके इक्वल है, एक सौ नब्बे, तो वन पार्ट किसके इक्वल होगा, दस, उन्नीस से उन्नीस कैंसिल हो गया दस, तो उसी तरह ये नाइन पार्ट है तो नाइन पार्ट नाइन इंटू दस यानी कि नब्बे, और नाइन, नाइन इंटू दस नब्बे, और ये तुम्हारा कितना हो जाएगा इंटू दस यानी कि तुम्हारा हंड्रेड, ये हंड्रेड लाभ हंड्रेड है और हानि कितना है तुम्हारा नब्बे, ठीक है। अब क्वेश्चन कर रहा है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य अब हमें क्वेश्चन, क्वेश्चन कर रहा है दस परसेंट लाभ पर, लाभ कितना है तुम्हारा दस परसेंट का लाभ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, इस पे उस वस्तु की कीमत इतने कमाने पर वस्तु को किस कीमत पर बेचना पड़ेगा, यानी एसपी फाइंड आउट करो, एसपी। तो अब हमें किसी तरह सीपी मिल जाए, सीपी देखो सीपी मिल जाएगा यहाँ पे, सीपी कैसे मिलेगा देखो हमारे पास, देखो यहाँ पे देखो हमारे पास सात, यहाँ इस वाले में रख लेते हैं, देखो हमारे पास देखो सात सौ सत्रह रुपये बेच मिल रहा है बेचने पे, दस रुपये का लाभ है, यानी खरीदा कितना में होगा, ठीक है। देखो सौ रुपये का लाभ है ना, यहाँ पे देखो लाभ कितने का है सौ रुपये का, तो खरीदा कितने में होगा, यानी कि छः सौ सत्रह में खरीदा, मतलब क्रय मूल्य होगा उस पर प्राइस होगा, ठीक है, सीपी होगा। तो सीपी कितना मिल गया तुम्हारा, सीपी मिल गया तुम्हारा छः सौ सत्रह, तो एसपी निकल जाएगा। एसपी क्या होता है छः सौ सत्रह इंटू एक सौ दस, लाभ, लाभ पे टेन परसेंट फार्मूला में यूज कर लो, डिवाइडेड बाई क्या हंड्रेड, ये से कैंसिल हो गया, यानी तुम्हारा ये हो जाएगा, अगर इसको सोल्व करोगे तो छः सौ अड़सठ, छः सौ अठहत्तर पॉइंट सेवन परसेंट, सेवन रुपये का बेचना पड़ेगा उसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कर रहा है कि एक आदमी किसी वस्तु को नाइन परसेंट हानि पर बेचता है, ठीक है। कोई आदमी है वो किसी वस्तु को नाइन परसेंट हानि पर बेचता है, अगर वो उसको सात सौ पचास रुपये ज्यादा में बेचता तो उसे सात परसेंट का फायदा होता, ठीक है। अब देखो सिंपल सा चीज है, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कर रहा है तुम्हारा कि कोई वस्तु है, एक आदमी किसी वस्तु को नाइन परसेंट हानि पर बेचता है, ठीक है, अगर वो उसको सात सौ पचास रुपये ज्यादा में बेचता तो उसे सात परसेंट का फायदा होता। सिंपल सा चीज है, हम मान लेते हैं, और तो प्रारंभ में उसका क्रय मूल्य क्या होगा, हम कहते हैं कि क्रय मूल्य क्या है हमारे पास हंड्रेड रुपया है। अगर वो नाइन परसेंट की हानि पर बेचता है, अगर नौ परसेंट की हानि पर बेच रहा है, यानी कि उसको कितना में बेच रहा है, यानी कि तुमको इक्यानवे रुपये में बेच रहा है, तभी तो हानि होगी नौ रुपए की। क्लियर है बात। अब कह रहा है कि अगर वो उसको सात सौ पचास रुपये ज्यादा बेचता तो उसे सात परसेंट का फायदा होता, यानी सात परसेंट का फायदा, सात परसेंट का फायदा होता, और यहाँ पे नौ परसेंट का लाभ हो रहा है, लॉस हो रहा है, मतलब लॉस हो रहा है, ठीक है। तो ये बताओ यहाँ पे सात परसेंट का फायदा होता है, यानी कि एक सौ सात रुपये में बेचता उसको, ठीक है। अब ये बताओ अगर उसको बेचता तो कितना रुपये, सात सौ पचास रुपये ज्यादा मिलता है, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा, इक्यानवे और सोलह का डिफरेंस होगा। सोलह पार्ट, सोलह पार्ट के लिए कितना रुपया दिया हुआ है क्वेश्चन में गिवन है सात सौ पचास रुपए, ठीक है। तो वन यूनिट के लिए, वन पार्ट के लिए कितना होगा सात सौ पचास अपॉन क्या हो जाएगा तुम्हारा सोलह रुपए। क्रय मूल्य कितना है तो कितने पार्ट हमारे पास चाहिए सौ पार्ट, सौ पार्ट के लिए कितना चाहिए सात सौ पचास इंटू हंड्रेड अपॉन सोलह, यानी इतना रुपया तुम्हारा, यानी कि four six eight seven point five zero रुपया उसका क्रय मूल्य हुआ होगा प्रारंभ में, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन, क्वेश्चन करा कि हमने लेट मान लिया कि लेट क्रय मूल्य जो है, क्रय मूल्य है सौ रुपये का, करा उस पर नौ परसेंट की हानि पे बेच रहा है, यानी कि कितने पे बेचेगा इक्यानवे रुपए में बेचेगा, तभी तो नौ रुपए की हानि होगी, ठीक है, विक्रय मूल्य। अब करा है कि अगर उसको सात सौ पचास रुपए में ज्यादा बेचता तो उसे सात परसेंट का फायदा होगा, सात परसेंट का फायदा नहीं कि वो सात रुपए में बेचेगा, ठीक है। अब इन दोनों के बीच का गैप कितना है सोलह, सोलह पार्ट कितने में बेच रहा है सात सौ पचास रुपए, यही तो उसको ज्यादा में बेचता तो, ठीक है। तो वन पार्ट कितना हो गया सात सौ पचास बाई सोलह, तो इसी तरह तुम्हारा कितना हंड्रेड पार्ट है, क्योंकि हमें क्रय मूल्य कितना है तुम्हारा हंड्रेड पार्ट है, तो हंड्रेड पार्ट के लिए हंड्रेड पार्ट हंड्रेड इंटू सात सौ पचास अपॉन सोलह, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कर रहा है कि एक आदमी किसी वस्तु को सात परसेंट लाभ पर बेचता है, अगर वो उसको चार सौ इतना रुपया ज्यादा में बेचता तो उसे थर्टीन परसेंट का लाभ होता। सेम क्वेश्चन है प्रारंभ में, ये बताओ मैं मान लेता हूँ लेट सीपी क्या है, क्रय मूल्य क्या है हंड्रेड रुपए, ठीक है। अब क्या करे सात रुपए के लाभ पर बेचता, यानी एसपी तुम्हारा विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा तुम्हारा सात परसेंट ज्यादा बेच रहा है, यानी कि एक सौ सात रुपए का बेचेगा तभी तो सात परसेंट का लाभ होता। अगर वो इतना ज्यादा में बेचता तो उसे इतना रुपए का लाभ होता, यानी कि पहले सौ रुपए में तेरह परसेंट का लाभ, यानी कि एक सौ तेरह रुपए में बेचेगा। इन दोनों का गैप कितना हो गया छह यूनिट, ठीक है। छह यूनिट कितना, छह यूनिट का दाम कितना दिया हुआ है, छह यूनिट का दाम इतना दिया हुआ, मतलब इतना ज्यादा में बेचता है, यानी कि फोर टू फोर एट, ठीक है। तो one part, one part is equal to कितना four two four eight upon क्या सिक्स। इसी तरह हमें चाहिए क्या क्रय मूल्य चाहिए ना, क्रय मूल्य हंड्रेड पार्ट है, hundred part hundred into four two four eight upon six, छः सात बयालीस जीरो छः आठ अड़तालीस, यानी कि तुम्हारा क्या हो जाएगा seven zero eight zero zero रुपए उसका क्या हो जाएगा क्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक आदमी किसी वस्तु को ट्वेंटी परसेंट लाभ पर बेचता है, अगर उसे, अगर उसने दस परसेंट कम में खरीदा होता तो अठारह रुपए में, अठारह रुपए कम में बेचा होता तो उसे तीस परसेंट का लाभ होता। देखो सिंपल कर रहा है, क्वेश्चन लाभ होता तो प्रारंभिक क्रय मूल्य बताओ। एक आदमी किसी वस्तु को बीस परसेंट लाभ पर बेचता है, मान लेते हैं सपोज कि हमारा क्रय मूल्य क्या है, जैसे क्रय मूल्य माना क्रय मूल्य क्या है तुम्हारा हंड्रेड रुपए है, लेट सपोज हमने मान लिया, ठीक है। क्रय मूल्य कितना है हंड्रेड रुपया, मतलब सीपी कितनी है तुम्हारी हंड्रेड रुपये। ट्वेंटी परसेंट लाभ पर बेच रहा है, ट्वेंटी परसेंट लाभ पर बेचेगा तो कितनी हो जाएगी एक सौ बीस रुपए, ये क्या हो जाएगी सेलिंग प्राइस हो जाएगी, मतलब सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है। अगर वो उसे दस परसेंट कम में खरीदता, दस परसेंट कम में खरीदता, अगर दस परसेंट कम में खरीदेगा तो नब्बे रुपए में खरीदेगा, तभी तो दस परसेंट कम खरीदेगा, यानी कि नया क्रय मूल्य हो जाएगा, नया सीपी हो जाएगा नब्बे रुपए।
और क्वेश्चन करा कि और अठारह रुपए कम में बेचा होता, मतलब बेचा होता तो थर्टी परसेंट का लाभ होता, यानी कि इसका थर्टी परसेंट का लाभ हो जाएगा। थर्टी, देखो नब्बे का थर्टी परसेंट कितना होगा, टी बाई हंड्रेड, यानी कि नतिली, ये देखो दो जीरो से दो जीरो नतिली सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस रुपया ज्यादा, यानी सत्ताईस रुपया ज्यादा कितना तुम्हारा एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह रुपये में बेचा होता तो उसको कितना अठारह रुपये कम मिलता, यानी यहाँ पे कम कितना मिल रहा है तुम्हारा, देखो एक सौ बीस में से या तीन रुपया कम मिल रहा है तो उसकी कीमत कितनी है अठारह रुपये के इक्वल, तीन रुपए, तीन यूनिट, तीन पार्ट, मतलब इधर माइनस में लिख लो या प्लस में लिख लो, कोई नहीं, वन पार्ट की कीमत कितनी हो जाएगी अठारह बटा तीन। लेकिन हमें चाहिए क्या, प्रारंभिक क्रय मूल्य पहले था कितना हंड्रेड पार्ट, तो हंड्रेड पार्ट के लिए कितना हो जाएगा हंड्रेड इंटू अट्ठारह अपॉन थ्री, यानी तीन छह के अट्ठारह, यानी कि तुम्हारा क्या हो जाएगा छह सौ रुपया आंसर हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे देखो अगर डायरेक्ट भी कर सकते थे, नब्बे का, नब्बे का कितना करना है थर्टी परसेंट लाभ पे, तो एसपी तुम्हारा फाइंड आउट कर सकते हो नब्बे एक सौ अस्सी थर्टी बाई हंड्रेड, यहाँ से भी डायरेक्ट तुम कर सकते थे तेरह नवा एक सौ सत्रह, यहाँ भी जा सकते थे डायरेक्ट, ठीक है। अगर नहीं तो इस तरह से नब्बे का थर्टी परसेंट निकालो, इतना इतना ज्यादा होगा विक्रय मूल्य तो एक सौ सत्रह, किसी तरह भी कर सकते हो आप आसानी से क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस कर रहा है कि एक आदमी किसी वस्तु को दस परसेंट के लाभ पर बेचता है, ठीक है, अगर उसे ट्वेंटी परसेंट कम में खरीदा होता तो बीस रुपए ज्यादा में बेचा, खरीदा होता और बीस रुपए ज्यादा में बेचा होता तो चालीस परसेंट का लाभ होता। तो प्रारंभिक क्रय मूल्य, लेट सपोज कि सीपी जो है प्रारंभिक क्रय मूल्य कितना है हंड्रेड रुपया है, अगर, ठीक है। अब क्या कर रहा है दस रुपए, अगर किसी वस्तु को दस परसेंट के लाभ पर बेचता है, ठीक है, दस परसेंट का लाभ पर बेचता है यानी कि एसपी तुम्हारा कितना एक सौ दस रुपए में बेचता है, क्लियर है बात, तभी तो दस परसेंट का लाभ होगा। अब क्वेश्चन करा कि यदि उसे ट्वेंटी परसेंट कम में खरीदा होता, ट्वेंटी परसेंट कम में खरीदा मतलब अस्सी रुपए में खरीदा होता नया सीपी, ठीक है, और बीस रुपए ज्यादा में बेचा होता, बीस रुपए ज्यादा में बेचा होता तो चालीस परसेंट का लाभ होता। इसका चालीस परसेंट, अस्सी का चालीस परसेंट कितना होगा, कर लो चालीस परसेंट, यानी बत्तीस रुपए, बत्तीस रुपए यानी कि तुम्हारा कितना हो जाएगा, अस्सी में बत्तीस जोड़ोगे तो तुम्हारा क्या हो जाएगा एक सौ बारह रुपए में बेचा होता। ये बताओ कितना यूनिट हो गया तुम्हारा, ये दोनों के बीच का दो यूनिट, दो यूनिट के लिए कितना ज्यादा बीस, बीस रुपया लग रहा है ना दो यूनिट के लिए, ठीक है, तो एक यूनिट के लिए कितना लगा बीस बाई टू यानी दस रुपए। उसी तरह हमारे पास कितना यूनिट है हंड्रेड यूनिट प्रारंभिक में है, तो हंड्रेड यानी कि हंड्रेड इंटू क्या तुम्हारा टेन, यानी तुम्हारा कितना हो जाएगा वन थाउजेंड आर एस रुपए उसका जो होता है क्रय मूल्य होता प्रारंभिक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस भी लास्ट, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर क्या कर रहा है कि एक आदमी किसी वस्तु को पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचता है, ठीक है, कह रहा है कि पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचता है, अगर उसने इतने, अगर उसने इसे नौ सौ रुपए में कम में खरीदा होता तो नौ सौ और नौ सौ रुपए कम में बेचा होता तो उसे पांच परसेंट अतिरिक्त का लाभ होता। जैसे सिंपल सा देखो पच्चीस परसेंट का लाभ हो रहा है ना, पच्चीस परसेंट कितना होता है वन बाई फोर, ये तो लाभ है। नीचे वाला देखो, नीचे वाला तुम्हारा देखो, नीचे वाला होता है तुम्हारा सीपी मतलब क्रय मूल्य, अगर इतना क्रय मूल्य है और ये लाभ है तुम्हारा, ठीक है, तो अब ये बताओ एसपी कितना हो जाएगा, एसपी कितना हो जाएगा, चार रुपये खरीदा है, एक रुपया का लाभ कमा रहे हैं यानी पांच रुपए, ठीक है, यानी कि तुम्हारा सीपी मैं मान लूंगा कितना हो गया फोर एक्स, और एसपी कितना हो जाएगा तुम्हारा फाइव एक्स, ठीक है। अब क्वेश्चन ये तो क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है क्वेश्चन। अब देखो क्वेश्चन क्या कर रहा है, अगर उसने नौ सौ रुपये कम में खरीदा होता, पहले फोर एक्स अब नौ सौ रुपये कम, ठीक है, और उसे क्या कर रहा है नौ सौ रुपये कम में बेचा होता, ये खरीदा खरीदा वाला हो गया और बेचा कितना में, नौ सौ रुपये कम में बेचा, फाइव एक्स सेलिंग प्राइस मतलब बेच रहा है विक्रय मूल्य नौ सौ रुपया कम में बेचा। तो अब क्या कर रहा है फाइव परसेंट अतिरिक्त लाभ कमाता, फाइव परसेंट अतिरिक्त ज्यादा, पहले कितना और ज्यादा, ठीक है, मतलब पहले ट्वेंटी फाइव कमा रहा था, पांच परसेंट ज्यादा, यानी टोटल कितना कमा रहा है thirty percent, thirty percent, thirty percent का मतलब क्या three by ten, three by ten. ये अगर ये सीपी है तो ये तुम्हारा प्रॉफिट है, तो एसपी क्या हो जाएगा, सेलिंग प्राइस हो जाएगा तेरह रुपए, तभी तो दस रुपए का सामान तीन रुपए का लाभ कमा तेरह रुपए में बेचेगा। ऊपर क्या है सीपी है, ऊपर सीपी यानी कि दस है और नीचे क्या है एसपी है, ये सीपी है मतलब क्रय मूल्य है और ये क्या है नीचे वाला विक्रय मूल्य है, तो यानी विक्रय मूल्य तेरह। अब सिंपल क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, क्वेश्चन सोल्व करेंगे तेरह चौके बावन एक्स माइनस तेरह इंटू नौ सौ is equal to पचास एक्स इंटू माइनस नौ नौ सौ इंटू टेन। अब इधर इसको ला दूंगा तो कितना हो जाएगा two x is equal to सत्ताईस सौ, ठीक है, टू एक्स इक्वल तेरह तीन उनतालीस, उनतालीस में से नौ घटे नौ हजार घट जाएगा, ठीक है, तेरह नौ एक सौ सत्रह हो गया ना, एक सौ सत्रह में सत्ताईस सौ हो जाएगा, two x is equal to सत्ताईस सौ, तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा तुम्हारा तेरह सौ पचास। तो हमें क्या पूछ रहा है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है फोर एक्स है, तो फोर इंटू तेरह सौ पचास यानी कि तुम्हारा क्या हो जाएगा फोर इंटू तेरह सौ पचास तुम्हारा ये हो जाएगा चौवन चौवन सौ, तुम्हारा क्या हो जाएगा पाँच चौके बीस, पाँच चार तीन बारह, ठीक है, चौवन सौ रुपया ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर। देखो ट्वेंटी वन क्वेश्चन नंबर वन से ट्वेंटी तक मैं ऑलरेडी करा चुका हूं, अगर नहीं देखे हैं तो आज जाके देख लें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कर रहा है कि एक आदमी किसी वस्तु को ट्वेंटी परसेंट लाभ पर बेचता है, ट्वेंटी परसेंट लाभ पे क्या कर रहा है प्रॉफिट पे वो बेच रहा है, ठीक है। अगर उसने छह सौ रुपये कम में खरीदा होता और चार सौ रुपये कम में बेचा होता तो उसे दस परसेंट अतिरिक्त लाभ होता। जैसे देखो ट्वेंटी परसेंट लाभ का मतलब क्या, ट्वेंटी परसेंट का मतलब वन बाई फाइव, ये तुम्हारा होता है प्रॉफिट और ये तुम्हारा हो गया सीपी। तो ये बताओ एसपी तुम्हारा कितना हो जाएगा, एसपी तुम्हारा पाँच एक छः, क्योंकि लाभ कमा रहा है, तो सीपी तुम्हारा क्या हो जाएगा फाइव एक्स और एसपी तुम्हारा क्या हो जाएगा तुम्हारा सिक्स एक्स, ठीक है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। अब ये बताओ सिंपल सा चीज ये बताओ, देखो क्वेश्चन कर रहा है कि अगर उसने छह सौ रुपये कम में खरीदा होता, पहले कितना था फाइव एक्स खरीदा छह सौ रुपये कम में माइनस छह सौ, ठीक है। अगर वो क्या करता चार सौ रुपये कम में बेचता, बेचा चार सौ रुपये कम में बेचा, पहले छः सिक्स एक्स था, चार सौ रुपये कम में बेचा। अब ऊपर क्या है तुम्हारा सीपी है और नीचे क्या है तुम्हारा एसपी। सीपी का मतलब क्या क्रय मूल्य है और नीचे क्या है विक्रय मूल्य है। लेकिन इतना करता तो उसको दस परसेंट अतिरिक्त लाभ होता, पहले बीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा था, दस परसेंट एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो रहा है, ये अतिरिक्त है ना, यानी टोटल कितना प्रॉफिट हो गया थर्टी परसेंट। थर्टी परसेंट का मतलब क्या हो गया थ्री बाई टेन, अब क्या कर रहा है, अब ये बताओ ये सीपी हो गया, ये क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। हमें सीपी तो पता चल गया, एसपी कितना हो जाएगा, दस प्लस तीन यानी कि तेरह, तभी तो दस रुपये का खरीदा होगा, तीन रुपये लाभ कमाया, तेरह रुपये में बेचा होगा, यानी तुम्हारा ऊपर क्या है सीपी दस, नीचे क्या है तुम्हारा एसपी यानी थर्टीन। सिंपल सा चीज इसको सोल्व कर लेते हैं, सोल्व कर लोगे तो तुम्हारा ये हो जाएगा, सोल्व कर लेते हैं तेरह पाँच पैंसठ एक्स माइनस तेरह छः के अठहत्तर सौ, ठीक है, is equal to sixty x minus कितना चार हज़ार, ठीक है। तो यहाँ से करोगे तो तुम्हारा ये कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पे हो जाएगा तुम्हारा five x is equal to तुम्हारा क्या हो गया, ये इसमें से घटाऊंगा अठहत्तर सौ में से चार हज़ार तो ये तुम्हारा हो जाएगा अड़तीस सौ, ठीक है। तो x क्या हो जाएगा तुम्हारा अड़तीस सौ डिवाइडेड बाई पाँच, ठीक है, इसको बीस मल्टीप्लाई बीस, बीस अड़तीस दूनी कितना हो जाएगा, अड़तीस दूनी तुम्हारा ये हो जाएगा। चलो हमें चाहिए क्या, देखो हमें क्वेश्चन चाहिए क्या, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य तो फाइव एक्स है, तो ठीक है एक्स निकालने की जरूरत नहीं है यार, फाइव एक्स तो यही तो क्रय मूल्य है ना, फाइव एक्स, यहाँ से तुम्हारा क्या हो जाएगा अड़तीस सौ, अड़तीस सौ तुम्हारा आंसर हो गया। नहीं तो अगर इस तरह से भी कर सकते फाइव एक्स इक्वल टू अड़तीस सौ, तो एक्स निकालोगे अड़तीस सौ बटा में फाइव, हमें क्रय मूल्य चाहिए, क्रय मूल्य कितना है फाइव एक्स, फाइव एक्स से फिर से मल्टीप्लाई कर दो अड़तीस सौ इंटू फाइव बाई फाइव, या इतना करने की जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट हमारे पास फाइव एक्स है तो फाइव एक्स ही तुम्हारी क्या हो जाएगी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन में आता है, ऐसे क्वेश्चन ऐसे टाइप के क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं एसएससी एग्जाम्स में, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन कह रहा है कि एक आदमी ग्यारह वस्तुएं दस रुपए के हिसाब से खरीदता है। देखो वस्तुएं और कीमत, ठीक है, ये बहुत ही अच्छा, ऐसे हमेशा इसको वस्तुएं और कीमत लिख लिया करो, ठीक है। ग्यारह वस्तुएं दस रुपए के हिसाब से क्या करता है खरीदता है, यानी कि सीपी हो गया, ठीक है, वस्तुएं, ठीक है। अब क्या कर रहा है, और दस वस्तुएं ग्यारह रुपए के हिसाब से बेचता है, बेचना मतलब एसपी, ठीक है, क्रय मूल्य, और ये क्या तुम्हारा है विक्रय मूल्य, ठीक है। कितना दस वस्तुएं, दस वस्तुएं और कितना ग्यारह रुपए के हिसाब से कीमत बेचता है, ठीक है। अब क्वेश्चन कर रहा है कि लाभ या हानि परसेंट बताओ। देखो इस तरह से मैं दो मेथड बताऊंगा, मेथड वन और मेथड टू, ठीक है। अब सिंपल सा चीज, एक चीज याद रख लेना माइंड में। देखो मेथड वन, मेथड वन का मतलब क्या है कि हम किसी तरह, देखो हम किसी तरह क्या करेंगे, वस्तु को हमेशा ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, वस्तुएं वाल, वस्तुओं मतलब जो भी हमारा आर्टिकल्स है जिसको हिंदी में बोलते हैं वस्तुएं, उनको इक्वल करते हैं। इक्वल करेंगे तो ये बताओ इसको और इसको इक्वल करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ इलेवन से करेंगे। लेकिन अगर यहाँ पे देखो सिंपल सा चीज, अगर यहाँ टेन से करेंगे तो यहाँ भी टेन से करेंगे, क्योंकि हम रियल में क्या करते हैं फाइनली इसमें टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे और फाइनली इसमें इलेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। क्यों किए हैं, क्योंकि हम क्या करते हैं इस वस्तु को, वस्तु को इक्वल करते हैं। अगर ये इलेवन इधर है तो इलेवन इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, जो कंडीशन यहाँ से अप्लाई करेंगे वही कंडीशन इधर। तो अब ये बताओ तुम्हारा, तुम्हारा बन क्या जाएगा, तुम्हारा बन जाएगा वस्तुएं कितनी हो जाएंगी, वस्तुएं तुम्हारी हो जाएंगी ग्यारह सौ और कीमत कितना हो जाएगा तुम्हारा, कीमत तुम्हारा हो जाएगा एक सौ रुपये। वस्तुएं तो सेम ही हो जाएंगी, कीमत कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। ये तुम्हारा सीपी है और ये तुम्हारा क्या है एसपी है, ठीक है। तो ये बताओ तुम्हारा, ये बताओ देखो सीपी एसपी है, क्रय मूल्य, ये क्रय मूल्य है और ये क्या है, विक्रय मूल्य है, तो लाभ मिलेगा ना, इक्कीस रुपए का लाभ मिलेगा। देखो इक्कीस रुपए का लाभ मिला, इक्कीस रुपए का, देखो परसेंट का रहा है ना, इक्कीस रुपए का लाभ मिला, ठीक है। और कितने पे, सीपी कितना है, हंड्रेड परसेंट, यानी तुम्हारा लाभ परसेंट भी उतना ही हो जाएगा, इक्कीस बाई हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ये क्या होगा, प्रॉफिट परसेंट। प्रॉफिट परसेंट तुम्हारा कितना हो गया, इक्कीस परसेंट का ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो या तो तुम इसको दूसरा वे ऐसे भी कर सकते हो, देखो ऐसे क्या ऐसे कर सकते हो, देखो मेथड टू, मेथड टू में मैं क्या बोला, वस्तुएं हैं ये और दूसरा तुम्हारा क्या है, कीमत है, ठीक है। ग्यारह वस्तुएं दस रुपए के हिसाब से खरीदता है और बेचता कितना है, दस वस्तुएं ग्यारह रुपए की कीमत से बेचता है, ठीक है। तो इस तरह से तुम डायरेक्ट सीपी बाई एसपी कर सकते हो। कैसे करोगे वो चीज मैं बताता हूँ। देखो इसमें से इसको मल्टीप्लाई कर दो और इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, पहले इधर वाले से मल्टीप्लाई करना, लेकिन याद रखना कि वस्तु पहले लिखना, कीमत बाद में लिखना। तो, तो इधर से मल्टीप्लाई करोगे ये कितना हो जाएगा तुम्हारा हंड्रेड, और इधर इसमें से इसको मल्टीप्लाई करोगे ये तुम्हारा कितना हो गया इक्कीस। अब ये बताओ दोनों के बीच का गैप कितना हो गया, इक्कीस रुपए का, इक्कीस रुपए ये तुम्हारा सौ रुपए का खरीदा, एक सौ इक्कीस रुपये बेचा, इक्कीस रुपये का लाभ हुआ, लाभ हुआ इक्कीस रुपये का कितने में, ये क्योंकि हमें प्रॉफिट परसेंट निकालना है, लाभ परसेंट इंटू कितना हंड्रेड, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, यानी कि इक्कीस परसेंट ये तुम्हारा शॉर्टकट वे हो जाएगा, ठीक है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन में भी हम दोनों मेथड यूज करेंगे, दोनों मेथड यूज करेंगे। देखो क्वेश्चन करा है कि एक आदमी ने कुछ पेंसिल इतने रुपए के हिसाब से खरीदे, देखो पेंसिल और कीमत, ठीक है, कितने खरीदे, कितने में, देखो खरीदा तुम्हारा कितना, छह पेंसिल पांच रुपए के हिसाब से, बेचा कितना, पांच पेंसिल छह रुपए के हिसाब से, पांच पेंसिल छह रुपए के हिसाब से। तो मैंने हमेशा बोला था आपको क्या करना है, आपको क्या करना है कि पेंसिल को सेम कर देना है। तो पेंसिल को सेम करने के लिए क्या करेंगे, इसमें पांच से मल्टीप्लाई कर देंगे और इसमें क्या मल्टीप्लाई कर देंगे तुमको छह से, तो तीस पेंसिल हो जाएगा, तीस ये हो जाएगा, यानी कि तुम्हारा पेंसिल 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 और ये तुम्हारा क्या हो गया कीमत, ठीक है। अब ये बताओ पेंसिल कितना हो गया तीस, कीमत कितनी हो गई पच्चीस, ठीक है। यहाँ पे पेंसिल कितना हो जाएगा तीस और कीमत कितनी हो गई छत्तीस। अब ये बताओ खरीदा तुमको पच्चीस रुपए में, बेचा तुमको छत्तीस रुपए में, तो कितना परसेंट, देखो खरीदा तुमको पच्चीस रुपए में, क्लियर है बात, और बेचा तुमको कितने में, छत्तीस रुपए में, यानी ग्यारह रुपया का लाभ हुआ, ग्यारह रुपया का लाभ हुआ कितने में, पच्चीस रुपए में, यानी हंड्रेड, यानी ये तुम्हारा क्या हो गया प्रॉफिट परसेंट, ठीक है। लाभ कितना, प्रॉफिट कितना का हुआ ग्यारह रुपये का, तो देखो पच्चीस चौके सौ, चालीस, यानी कि चार सौ चालीस रुपये तुमको क्या हो, देखो ठीक है, पच्चीस चौके, सॉरी पच्चीस चौके सौ हो गया ना, तो ग्यारह चौक चौवालीस परसेंट का क्या हो गया तुमको लाभ हुआ, ठीक है। मेथड टू जो मैं बताया था, मेथड टू देखो कैसे अप्लाई करोगे। मेथड टू, मेथड टू में मैंने बोला था पेंसिल लिखो, कीमत लिखो, ठीक है। पेंसिल कीमत सीपी है तुम्हारा कितना छः और पाँच, ठीक है, और एसपी कितना है तुम्हारा पाँच पेंसिल छः रुपये। अब देखो मैंने बोला था कि इसको इससे मल्टीप्लाई कर देना, ये तुम्हारा कितना हो गया पच्चीस, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देना, कितना हो गया छत्तीस। कितने का गैप हो गया तुम्हारा इलेवन का, प्लस इलेवन प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट परसेंट निकाल देंगे, प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, प्रॉफिट डिवाइड मतलब लाभ डिवाइडेड बाई क्रय मूल्य, क्रय मूल्य पच्चीस है इंटू हंड्रेड, पच्चीस चौके सौ, यानी कि तुम्हारा कितना हो गया चौवालीस रुपये चौवालीस परसेंट का क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया, ये तुम्हारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर 24, ये भी एसएससी एग्जाम्स में पूछा गया है, मेंस का क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक आदमी ने, देखो क्वेश्चन कर रहा है कि एक आदमी ने कुछ संतरे, एक संतरा दो रुपए के हिसाब से खरीदा, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन ये कर रहा है कि हमारे पास क्या है, है कि वस्तु है, ठीक है, वस्तु यानी कि संतरा कह लो, वस्तु है तुम्हारे पास, कीमत, कीमत यानी इसको संतरा बोल लो, संतरे बोल लो, ठीक है। करा कि देखो क्वेश्चन करा है कि हिसाब से, देखो एक आदमी ने कुछ संतरे एक रुपए, एक संतरा दो रुपए के हिसाब से समान संतरे, मतलब समान संतरे मतलब क्या कि समान एक संतरा दो समान संतरे मतलब सेम जैसे ही संतरे, दो संतरे एक रुपए की दर से खरीदा, यहाँ पे मिस्टेक है, खरीदा होगा, ठीक है, खरीदा, और उसने सभी संतरे चार संतरे तीन रुपए की दर से बेचा, तो लाभ और हानि परसेंट करता हूँ। देखो सीपी, पहला वाला सीपी में क्या था, कितने, एक संतरा कितने रुपए से, दो रुपए के हिसाब से खरीदा, ठीक है, एक संतरा दो रुपए के हिसाब से खरीदा। दूसरा क्या करा है, फिर क्या करा है कि समान संतरे, ठीक है, फिर खरीदा, दो संतरे कितने रुपए में खरीदा, एक रुपए के हिसाब से खरीदा, ठीक है। फिर फाइनली क्या कर दिया कि चार संतरे तीन रुपए की दर से बेचा, बेचा का मतलब क्या है, एसपी, ये तुम्हारा क्रय मूल्य है, ये भी तुम्हारा क्या है, क्रय मूल्य है, और ये तुम्हारा क्या है, विक्रय मूल्य है, ठीक है। बेचा कितने, चार संतरे कितने के रेट से, तीन रुपए के रेट से बेचा। अब देखो सिंपल सा चीज, ऐसे क्वेश्चंस को हम क्या करेंगे, देखो अब हम क्या कर लेंगे, जो वस्तु देखो मूल्य, ठीक है, मूल्य डिवाइडेड बाई वस्तु करेंगे। मतलब देखो ये बताओ, एक वस्तु की कीमत दो रुपए है, तो एक, एक वस्तु की कीमत दो रुपए है, तो एक रुपए की कीमत, एक रुपए में कितने मिलेगा वस्तु, वन बाई टू, ये तुम्हारा कितना मिलेगा, ठीक है, टू, रुक जाओ रुक जाओ, देखो टू बाई वन हो जाएगा ना, यहाँ पे देखो कैसे एक रुपए में दो मिल रहे हैं ना, देखो मूल्य है दो रुपए, यहाँ पे मूल्य बाई वस्तु ही कर रहे हैं, देखो यहाँ पे देखो मूल्य कितना है दो रुपए, वस्तु कितना है एक, ठीक है, यहाँ पे मूल्य कितना है, कीमत कितनी है तुम्हारी एक रुपए, वस्तु कितना है दो, ठीक है। अब क्या करते हैं, जैसे देखो हमारे पास क्या है, वस्तु कितना है एक दो और चार, एक दो चार का एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम क्या होगा, एक दो चार की टोटल वस्तु कितने हैं, तो इसका एक दो चार का एलसीएम कितना होगा, चार होगा ना, ये चार हो जाएगा, तो चार से मल्टीप्लाई कर दो इन दोनों में, चार से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये एट हो जाएगा, और ये तुम्हारा कितना हो जाएगा, चार से मल्टीप्लाई करोगे तो ये चार से मल्टीप्लाई करोगे यानी कितने संतरे, ठीक है, तो ये तुम्हारा दो हो जाएगा। क्लियर है बात। अब ये बताओ वस्तु कितने हो गए तुम्हारे, चार चार आठ हो गए ना, सीपी तुम्हारा क्या मिल गया, सीपी तुम्हारा मिल गया, ठीक है, सीपी मिल गया तुम्हारा एट वस्तु का, दस रुपये, ठीक है। अब हमें चाहिए क्या है, देखो उसी तरह एसपी, एसपी में करेंगे तो थ्री बाई फोर हो जाएगा और मल्टीप्लाई कितने से करना है तुमको। अब वस्तु तुम्हारा कितने हो गए, इस करा क्वेश्चन करा ना कि चार संतरे सा, सभी संतरे, सभी संतरे का मतलब कितना, टोटल चार चार कितना हो गया, आठ संतरे, यानी एट से मल्टीप्लाई होगा, यानी कि टू, यानी तुम्हारा कितना होगा छः, छः रुपये। सीपी कितना है दस रुपये खरीदा और बेचा कितने, एसपी छः रुपये में, ठीक है। तो अब ये बताओ कितने रुपए का लॉस हुआ, चार रुपये माइनस चार रुपये, मतलब हानि हो गई चार रुपये की, हानि चार रुपये की हो गई तो हानि परसेंट निकाल लेंगे। हानि परसेंट क्या होता है तुम्हारा, हानि परसेंट होता है चार रुपये का लॉस कितने पे, दस रुपये पे इंटू हंड्रेड, यानी तुम्हारा कितना हो गया चालीस परसेंट का क्या हो गया उसको लॉस हो गया, लॉस यानी कि हानि हो गया। ये मैं आठ से क्यों मल्टीप्लाई किया हूँ कि चार चार तुम्हारे कितने हो जाएंगे टोटल, सारे संतरे बोल रहा है ना, सारे संतरे यानी आठ वस्तु हो जाएगी, यानी आठ से मल्टीप्लाई करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम है जे प्रीवियस क्वेश्चन ही है। क्वेश्चन कर रहा है ट्वेंटी फोर जैसा है, क्वेश्चन कर रहा है कि एक आदमी ने कुछ संतरे, पांच संतरे एक रुपए की दर से खरीदा, संतरे और क्या इधर कीमत, ठीक है, यानी इसको बोल सकते हैं इंग्लिश वाले में बोले तो आर्टिकल और प्राइस, ठीक है। अब ये बताओ से करें कुछ संतरे, पांच संतरे एक रुपए की दर से, पांच संतरे एक रुपए की दर से, ठीक है, समान संतरे चार संतरे, ठीक है, एक रुपए की दर से से खरीदा, यानी कि सीपी और ये भी क्या है सीपी। अब क्वेश्चन करा कि उसने सभी संतरे, सभी संतरे, अभी सभी संतरे कितना है वो नहीं पता है, नौ संतरे दो रुपए के हिसाब से, नौ संतरे दो रुपए के हिसाब से खरीदा, ठीक है। अब ये बताओ मैंने क्या बोला था यहाँ पे, तुम क्या लिख दो प्राइस अपॉन क्या लिख दो आर्टिकल यानी कि संतरा, ठीक है। अब ये बताओ ये कितना हो जाएगा तुम्हारा प्राइस कितना है एक रुपये पांच संतरे, इधर कितना है एक रुपये चार संतरे, ठीक है, एक रुपये चार संतरे। अब देखो मैंने तुमको बोला था ना एलसीएम ले लेना पड़ेगा, एलसीएम अगर फाइनली संतरा की वो जो कितने संतरे में हो सकता है डिवाइड, तो देखो पाँच, ये पाँच चार और नौ का एलसीएम ले लो, पाँच चार नौ की, इससे पता चले कितने टोटल वस्तुएं हो जाएंगी। देखो पाँच चार का एलसीएम, पाँच चार नौ का एलसीएम कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी से क्या कर लो मल्टीप्लाई कर लो, एक सौ अस्सी से क्या कर लो मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। तो ये तुम्हारा कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी से मल्टीप्लाई करोगे छत्तीस हो जाएगा, ये तुम्हारा कितना हो जाएगा पैंतालीस हो जाएगा। देखो तो ये तो तुम्हारा देखो सीपी निकल जाएगा, सीपी कितना हो जाएगा तीन सौ साठ वस्तुएं की, तीन सौ साठ वस्तुओं की सीपी कितना हो जाएगा छः पाँच ग्यारह चार तीन सात एक आठ इक्यासी रुपये। अब ये बताओ वैसे ही अगर एसपी निकालना है तो एसपी टू बाई नाइन तो कर लेंगे, प्राइस बाई संतरा तो कर लिए टू बाई नाइन, लेकिन हमारे पास अब फाइनली संतरे कितने हैं तीन सौ साठ, यानी कि ये तुम्हारा कितना हो जाएगा नौ चौके चालीस, यानी कि तुम्हारा अस्सी रुपये। खरीदा सीपी इक्यासी रुपये में, ठीक है, और बेचा कितना अस्सी रुपये में, यानी तुम्हारा एक रुपये का हानि हुआ, एक रुपये क्या हो गया हानि, लॉस हो गया, यानी हानि परसेंट निकाल लेंगे। हानि परसेंट क्या वन बाई किस पे eighty one into hundred, one by eighty one into hundred तुम्हारा हो गया। लेकिन क्वेश्चन क्या कर रहा है, देखो क्वेश्चन ये नहीं कर रहा, क्वेश्चन ये कर रहा है क्वेश्चन तो ये कह ही नहीं रहा, क्वेश्चन कर रहा है कि इनमें से उसको देखो बेच दिए, ठीक है, इनमें से उसको तीस रुपए का घाटा हुआ। देखो एक यूनिट पे कितना घाटा हो रहा है, तीस रुपए का, ठीक है, एक यूनिट पे यही ना एक रुपये के एक यूनिट का हानि हो रहा है, एक यूनिट पे कितने रुपए का घाटा हो रहा है, तीस रुपए का, ठीक है। तो अब क्वेश्चन कर रहा है कि हमारे पास कितने हैं टोटल, एक सौ अस्सी है ना, तो एक सौ अस्सी यूनिट, एक सौ अस्सी यूनिट का मतलब क्या है, एक सौ अस्सी इंटू थर्टी, एक सौ अस्सी इंटू, अच्छा टोटल तो संतरे तीन सौ साठ हो गए ना, यहाँ पे देखो तीन सौ साठ रुपए हैं, तीन सौ साठ, ये तो हमें करने की जरूरत ही नहीं थी, ठीक है। तो तीन सौ साठ, तीन सौ साठ के हिसाब से तीन सौ साठ यहाँ ले लो, तीन, देखो एक यूनिट की कितनी कीमत है, तीस रुपए का घाटा होता है, तो टोटल कितना है, तीन सौ साठ है ना हमारा, यहाँ पे देखो एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ, तो तीन सौ साठ की संतरे, क्योंकि यहाँ पे विक्रय मूल्य कितना है तीन सौ साठ संतरे का विक्रय मूल्य तीन सौ साठ संतरे का अस्सी रुपये, तो तीन सौ साठ का तीन सौ साठ इंटू क्या हो जाएगा तीस, यानी तुम्हारा क्या हो जाएगा one zero eight zero zero रुपये, इतना संतरों की संख्या क्या हो जाएगी। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या कर रहा है कि एक बेईमान दुकानदार अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पर बेचने का वादा करता है, ठीक है, मतलब कि एक दुकानदार अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पे, मतलब जितना में खरीदता है उतना में ही बेचने का वादा करता है, क्लियर है बात। परंतु वह थर्टी परसेंट कम वजन का प्रयोग करता है, लेकिन जब वो वजन करता है तो थर्टी परसेंट कम वजन करता है। तो जैसे देखो मैं मानता हूं कि एक हजार जो ग्राम है, इस टाइप के क्वेश्चन को मान लेते हैं कि एक हजार रुपए के बराबर है, ठीक है। तो ये बताओ खर, तो ये बताओ एक हजार ग्राम हो गया ना, एक हजार ग्राम हो गया, ठीक है, एक हजार ग्राम, उसमें से क्या कर रहा है कि थर्टी परसेंट कम वजन करता है। थर्टी परसेंट कम वजन का मतलब क्या कि सात सौ करता है, वो सात सौ वजन करता है, ठीक है। ये तुम्हारा क्या हो गया, सीपी हो गया, सात सौ करता है। लेकिन क्वेश्चन कर रहा है कि वह बेईमान दुकानदार अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पे ही बेचना, ये तुम्हारा था ये, ठीक है, उसी पे बेचना चाहता है, यानी कि एक हजार रुपए में बेचना चाहता है, ये तुम्हारा क्या हो गया, विक्रय मूल्य। ये बताओ तुम्हारा यहाँ से तुम्हारा कितने का, कितने का बेनिफिट हो गया उसको, तीन सौ रुपए का। क्वेश्चन कर रहा है लाभ परसेंट, तीन सौ का कितने पे तुम्हारा, कितने पे, सात सौ पे, क्योंकि क्रय मूल्य कितना है सात सौ, इंटू क्या तुम्हारा हंड्रेड, यानी तुम्हारा दो से दो कैंसिल, यानी कि three by seven into hundred, three by seven into hundred तुम्हारा क्या हो गया, देखो वन बाई सेवन तुम्हारा मल्टीप्लाई कर लो तीन सौ अपन सेवन, यानी तुम्हारा कितना हो गया सात छक्के बयालीस, सात चौ अट्ठाईस, सात चौ अट्ठाईस, दो सिक्स ही अपॉन सेवन परसेंट, ये तुम्हारा क्या हो गया आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा कि एक बेईमान दुकानदार अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पर बेचने का वादा करता है। सिंपल सा वही चीज सेम एक हजार में मान लेता हूँ कि क्रय मूल्य मतलब ग्राम है वो किसके इक्वल है, एक हजार ग्राम किसके इक्वल है, एक हजार रुपए के इक्वल है, ठीक है, मैं ये मान लेता हूँ लेट सपोज। तो ये बताओ उस पर बेचने का वादा करता है, ठीक है, यानी कि बेच इतने पे ही बेचने का वादा करता है, यानी एक हजार रुपए पे ही बेचने का वादा करता है, यानी कि विक्रय मूल्य ये हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन कर रहा है कि परंतु वह एक किलो की जगह, एक किलो मतलब एक हजार ग्राम की जगह नौ सौ साठ ग्राम ही वजन करता है, नौ सौ साठ ग्राम ही वजन करता है, नौ सौ साठ ग्राम यानी कि इसका क्या हो गया सीपी, यानी कि तुम्हारा क्या हो गया क्रय मूल्य, ठीक है। तो अब लाभ कितना होगा, देखो इतना पे लाभ कितना हो गया, एक हजार में से नौ सौ साठ यानी कि तुम्हारा चालीस रुपए का लाभ हो गया, चालीस रुपए का लाभ कितने पे, नौ सौ साठ पे इंटू क्या हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, ये तुम्हारा प्रॉफिट परसेंट निकल जाएगा।
चार इकाई, ये इतना देखो चौबीस चौके छियानवे, चौबीस यानी कि hundred by twenty four, hundred by twenty four कर लो, ठीक है, या तो ऐसे कर लो एक जीरो से एक जीरो, चौबीस चौके छियानवे, हंड्रेड बाई यानी कि पचास बाई बारह, पचास बाई बारह को पच्चीस बाई छः, पच्चीस बाई छः तुम्हारा कितना होगा, छः चौके चौबीस सही वन अपॉइंट सिक्स परसेंट हो गया, ये तुम्हारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर करा है कि एक दुकानदार अपनी वस्तुओं को चौवालीस परसेंट हानि पर बेचने का वादा करता है, चौवालीस परसेंट हानि पे बेचने का वादा करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस करा है, मान फिर वही चीज थर्टी परसेंट वजन कम तौलता है, मतलब सिंपल सा मान लेते हैं कि हमारा एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम जो है वो एक, एक, एक हज़ार ग्राम एक हज़ार रुपए के इक्वल है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये करा है कि थर्टी परसेंट कम वजन करता है, थर्टी परसेंट कम वजन करेगा तो कितना वजन किया, यानी कि सात सौ ग्राम ही वजन किया, सॉरी सात सौ ग्राम वजन किया, ठीक है, सात सौ यानी कि सीपी क्या हो गई इतना, लेकिन या इस इतना रुपया बोल लो, सात सौ रुपये बोल लो, ठीक है। अब क्या कर रहा है, क्योंकि इतना इक्वल टू इतना ये रुपये के बराबर, अब लेकिन वो चौवालीस परसेंट हानि पर बेचना चाहता है ना, चौवालीस परसेंट हानि, चौवालीस परसेंट हानि का मतलब क्या हो गया, बेचना कितने पे, बेचना कितने पर चाहता है, चौवालीस परसेंट हानि पे, ये उसका क्रय, इसके अकॉर्डिंग ये क्रयमूल्य था, बेचना कितना चौवालीस परसेंट हानि, यानी कि सौ में से कितना परसेंट पे बेचना चाहता है, फिफ्टी सिक्स परसेंट पे बेचना चाहता है ना, फिफ्टी, एक सेकेंड रुक जाओ, हाँ फिफ्टी सिक्स परसेंट पे बेचना चाहता है, इसका फिफ्टी सिक्स परसेंट कितना हो जाएगा तुम्हारा, देखो सिंपल सा चीज़ है, चौवालीस परसेंट हानि मतलब क्या कि फिफ्टी सिक्स परसेंट पे बेचना चाहता है ना, हानि मतलब लॉस पे, यानी तुम्हारा इतना परसेंट पे बेचना चाहता है, इतना का एक हज़ार का फिफ्टी सिक्स परसेंट कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये इससे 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 इससे, यानी पाँच सौ साठ रुपये, पाँच सौ साठ रुपये ये हो गया, पाँच सौ साठ रुपये, यानी तुम्हारा माइनस फोर्टी फोर पे बेचना चाहता था, यानी कि फिफ्टी सिक्स परसेंट पे बेचना चाहता था, ठीक है, लॉस पे, ये लॉस पे बेचना चाहता था, ठीक है, यानी पाँच सौ साठ रुपये। अब ये बताओ हानि कितने का हो गया, हानि हो गया तुम्हारा माइनस एक सौ चालीस का, एक सौ चालीस रुपये का हानि हो गया कितने पे, सात सौ पे ना, और परसेंटेज निकालना है हानि परसेंट, तो इस तरह से हानि परसेंट निकल गया, हानि परसेंट कितना हो गया, दो से दो से दो कट गया, सात दूनी चौदह, ट्वेंटी परसेंट का कितना हो गया, हानि हो गया उसको, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आसानी से बना सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसा ही क्वेश्चन है कि एक दुकानदार अपनी वस्तु को दस परसेंट लाभ पर बेचने की बात करता है, दस परसेंट लाभ पर बेचने की बात करता है और परंतु ट्वेंटी परसेंट कम वजन तौलता है। मान लेते हैं कि हमारा एक हज़ार ग्राम का ये है, उसमें ट्वेंटी परसेंट वजन कम, यानी कि तुम्हारा क्या आठ आठ सौ रुपये, आठ सौ रुपये का वजन करता है, आठ सौ ग्राम वजन करता है ना, आठ सौ, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट कम वजन करता है, यानी कि सीपी हो गई इसकी। लेकिन इसको कितने पे बेचना चाहता है, दस परसेंट के लाभ पर बेचना चाहता है, दस परसेंट कितने के प्रॉफिट पे बेचना चाहता है, तो एक हज़ार का दस परसेंट प्रॉफिट पर बेचना चाहता है, प्रॉफिट का मतलब क्या है, एक सौ दस अपॉन हंड्रेड, यानी तुम्हारा ये कैंसिल, यानी ग्यारह में ग्यारह सौ रुपये में बेचना चाहता है, ग्यारह सौ, ठीक है, ये तुम्हारा क्या हो गया एसपी। अब तुम्हारा कितना का प्रॉफिट हुआ, तीन सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया ना, क्लियर है, ये तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है, तीन सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया, तीन सौ रुपये का प्रॉफिट आठ सौ, ये ग्यारह सौ, तीन सौ का प्रॉफिट हो गया कितने पे, प्रॉफिट परसेंट निकालना है, लाभ परसेंट निकालना है, तो आठ सौ पे, मल्टीप्लाई किया हंड्रेड, ये फार्मूला हमने यूज कर दिया, दो से दो कैंसिल, यानी कि तीन सौ अपॉन आठ, तीन सौ अपॉन आठ को डायरेक्ट तुम करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, तीन सौ अपॉन आठ हो गया। तो देखो साढ़े सैंतीस परसेंट लिख सकते हो, साढ़े सैंतीस परसेंट कैसे, देखो सिंपल सा चीज़, आठ लिख के चौबीस, छः आठ सात छप्पन, ठीक है, और वन सही टू, ठीक है। तो इस तरह से तुम आसानी से कर सकते हो। इसको ब्रेक कर लो यार, डेढ़ सौ अपॉन फोर, फिर ब्रेक कर लो, पचहत्तर अपॉन क्या हो जाएगा टू, ठीक। तो इस तरह से ये लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखो ध्यान से। एक दुकानदार अपनी वस्तुओं को एक्स परसेंट लाभ पर बेचने का वादा करता है, कितने पे, एक्स परसेंट लाभ पे बेचने का वादा करता है, ठीक है, लाभ पर बेचने का वादा करता है, परंतु वह ट्वेंटी परसेंट वजन कम तौलता है। मान लेते हैं फिर वहीं एक हज़ार ग्राम है, ठीक है, उसने ट्वेंटी परसेंट वजन कम करता है, ट्वेंटी परसेंट वजन कम यानी कि आठ सौ रुपये में क्या करता है, सीपी यानी कि क्रय मूल्य है, ठीक है, वजन तौलता है, ठीक है, इसका सीपी हो गया। लेकिन अब क्या एक्स परसेंट लाभ कमाता है, यानी कितना ये चाहिए, यही चीज एक्स परसेंट लाभ पर बेचता है, परंतु उसको क्या लिखा हुआ है कि और साढ़े सैंतीस परसेंट लाभ कमाता है, साढ़े सैंतीस परसेंट, साढ़े सैंतीस परसेंट मैंने अभी तुमको बताया था, देखो साढ़े सैंतीस परसेंट, साढ़े सैंतीस परसेंट अभी भी आया था, प्रीवियस क्वेश्चन में भी आया था। देखो साढ़े सैंतीस परसेंट किसके इक्वल होता है, ठीक है, साढ़े सैंतीस परसेंट का मतलब क्या हो गया तुम्हारा पचहत्तर बाई टू, या साढ़े सैंतीस परसेंट तुमको क्या लिख सकते हो, पचहत्तर बाई टू यानी कि थ्री बाई एट लिख सकते हो, ठीक है, साढ़े सैंतीस परसेंट। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो देख लो, सिंपल सा जी तीन सौ लिखा था ना अभी, इसका लिखा था कि तीन सौ बटा में क्या एट, तो इसको लिख सकते हो three by eight into hundred, तो डायरेक्ट ये परसेंटेज में हो जाता है, तो थ्री बाई एट ये लाभ कमाना चाहता है, ठीक है, कितने पे, साढ़े सैंतीस परसेंट, देखो थ्री बाई एट का लाभ कमाना चाहता है। देखो अब सिंपल सा चीज ये बताओ, आठ क्या है इसका, सीपी है, ठीक है, तो एक पार्ट देखो एट यूनिट कितने पे कर रहा है, आठ सौ पे, उसका क्रय मूल्य कितना है आठ सौ, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, वन यूनिट कितना हो जाएगा, वन यूनिट कितना हो जाएगा आठ सौ बाई आठ यानी कि सौ रुपए, ठीक है। अब ये बताओ हमें सीपी चाहिए ना, सीपी कितना हो जाएगा, देखो तीन रुपए का प्रॉफिट हो रहा है यानी कि ग्यारह रुपये, ग्यारह पार्ट सीपी हो गया, यानी ग्यारह पार्ट किसके इक्वल होगा, ग्यारह इंटू थाउजेंड हंड्रेड यानी ग्यारह सौ रुपये, ग्यारह सौ रुपये। अब इस पे ये प्रॉफिट कितना परसेंट कमाया, यानी ऑलरेडी है यार टेन परसेंट कमाया, टेन परसेंट आंसर हो जाएगा, तभी तो ग्यारह सौ इसका टेन परसेंट ही ग्यारह सौ रुपये होगा, ठीक है। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो देखो सिंपल सा चीज यहाँ से निकाल भी सकते हो इसको, देखो कितने का ज़्यादा है, सौ रुपये कितने पे, एक हज़ार रुपये पे, यहाँ पे एक हज़ार रुपये पे इंटू हंड्रेड, यानी ये ये से ये यानी कि टेन परसेंट, इस तरह से भी निकाल सकते हो या डायरेक्ट बोल सकते थे इसको आंसर, ठीक है, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन नंबर थर्टी देखे होंगे तो ये भी क्वेश्चन सेम वैसा ही है। क्वेश्चन कर रहा है कि एक दुकानदार अपनी वस्तुओं को एक परसेंट हानि पर बेचने का वादा करता है। कोई दुकानदार है वो अपनी वस्तुओं को एक परसेंट हानि पर बेचने का वादा कर रहा है, ठीक है, कि मैं इतना परसेंट हानि पे बेचूंगा, परंतु वह बीस परसेंट कम वजन तौलता है। जैसे सिंपल सा चीज, इस तरह के जब भी क्वेश्चन है मैं हमेशा आपको बोला हूं कि एक हजार ग्राम को क्या मानना है हमें कि उसका कीमत कितना है, एक हजार रुपए है, ठीक है। अब ये बताओ ट्वेंटी परसेंट कम कम पे तौलता है, तो ट्वेंटी परसेंट कम पे तौलता है यानी कि अस्सी पर अस्सी परसेंट तौलता है, यानी एक हजार का अस्सी परसेंट यानी कितना, आठ सौ रुपये, आठ सौ ग्राम पे तोलता है, ठीक है, आठ सौ अगर एक हजार ग्राम का एक हजार रुपया तो आठ सौ रुपए पे तोल रहा है। क्लियर है बात, किसी को कोई दिक्कत है नहीं। अब देखो आगे बढ़ते हैं, और ट्वेंटी परसेंट का लाभ कमाता है। देखो सिंपल सा चीज है क्या, ट्वेंटी परसेंट का लाभ, ट्वेंटी परसेंट का लाभ का मतलब क्या, ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या होता है वन बाई फाइव, ये तुम्हारा होता है सीपी, सीपी मतलब क्या, क्रय मूल्य, ठीक है, और ऊपर वाला जो तुम्हारा होता है वो क्या होता है, लाभ, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं प्रॉफिट। अब ये बताओ, अब क्या कर रहा है कि ट्वेंटी परसेंट, अब ये बताओ पांच, देखो यहाँ पे देखो, और एसपी क्या हो जाए, एसपी मतलब विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य अगर देखो पांच रुपए का सामान है, एक रुपए का लाभ कमा रहा है, यानी कि छह रुपए का बेचा तभी तो लाभ कमा रहा है, दोनों को जो ऐड कर दो यानी छह रुपए, ठीक है। अब ये बताओ पांच यूनिट, पांच यूनिट जो सीपी है उसका क्रय मूल्य कितना है तुम्हारा, ये तो सीपी है ना, सीपी का मतलब क्रय मूल्य मिल गया हमें, तो ये बताओ आठ सौ रुपए है, तो इसलिए वन यूनिट का आठ सौ बाई क्या फाइव, क्लियर है। तो छह यूनिट का, छह यूनिट का विक्रय मूल्य निकल कितना रुपए में बेचा, छह रुपए का, ये देखो तो आठ सौ बाई फाइव इंटू क्या सिक्स, इसको कर लोगे तो तुम्हारा कितना हो जाएगा, पांच से कहीं पांच, तीन, तीन पांच छह कितनी सोलह, छह के छियानवे, यानी कि नौ सौ साठ रुपए। यानी देखो नौ सौ साठ रुपए क्या किया उसने, क्या किया विक्रय मूल्य पे बेचा। बट क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन ये कर रहा है कि अपनी वस्तुओं को एक्स परसेंट हानि पर बेचता है। हानि कितने की हुई, एक हजार की कीमत थी, कितने में बेचा, नौ सौ साठ रुपए में, यानी चालीस रुपए का हानि हुआ, चालीस रुपए का हानि हुआ, कितने पे हानि हुआ, एक हजार रुपए पे, ठीक है, हम परसेंटेज में कर रहे हैं, चालीस रुपए की लॉस हुआ ना, चालीस रुपए का माइनस चालीस रुपए का लॉस है, एक हजार का बोला था लेकिन बेचा कितना में, नौ सौ साठ रुपए, चालीस परसेंट की हानि पे बेचा, तो चालीस, चालीस रुपए की हानि पे बेचा, हमें हानि परसेंट निकालना है कि एक्स का मान क्या होगा, एक्स का मान, ठीक है। तो अब ये बताओ एक्स परसेंट है ना चालीस परसेंट, तो चालीस इंटू बाई हंड्रेड, तो देखो दो से दो कैंसिल, एक से कैंसिल, यानी कि कितना परसेंट पे बेचा, फोर परसेंट, और यही तो एक्स परसेंट है, यानी एक्स की वैल्यू कितनी है फोर, डेट is तुम्हारा क्या हो गया आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो क्वेश्चन नंबर अब थर्टी टू की बात कर रहे हैं, थर्टी टू भी क्वेश्चन नंबर बहुत आसान है। क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि एक बेईमान दुकानदार खरीदते समय बीस रुपए की चोरी करता है। मान लेते हैं हम कि एक हजार ग्राम की कीमत कितनी है तुम्हारी, एक हजार रुपए है, ठीक है। लेकिन क्या कर रहा है कि कोई भी दुकानदार है खरीद रहा है तो एक बीस परसेंट की चोरी करता है। बीस परसेंट की चोरी का मतलब क्या है कि अगर सामान एक, एक हजार ग्राम तो बीस परसेंट की चोरी कर लिया, मतलब कि क्या ज्यादा सामान ले लिया, उतने ही रुपए में ज्यादा सामान ले लिया, ठीक है, इसका मतलब यही हो गया ना। और बीस परसेंट का मतलब क्या, एक हजार का बीस परसेंट कितना होगा, बारह सौ, यानी कि एक हजार इंटू बीस बाई हंड्रेड, एक कैंसिल ये कैंसिल, यानी कि दो सौ रुपये एक्स्ट्रा, दो सौ ज्यादा ग्राम लिया होगा तभी तो, यानी चोरी कर लिया, पैसा तो कम देगा नहीं भाई, दुकानदार तो इतना समझदार है नहीं, उसने क्या किया, दो बीस परसेंट की चोरी किया। बीस परसेंट की चोरी किसमें करेगा तुमको, जो तौल रहा है वस्तु उसमें चोरी कर लिया, यानी कि बारह सौ ग्राम, बारह सौ ग्राम इसका क्या है तुम्हारा क्रय मूल्य है, ठीक है, खरीदते समय, खरीदते समय तो क्रय मूल्य है, ठीक है। अब क्या कर रहा है, बेचते समय चालीस परसेंट की चोरी करता है। अब ये बताओ बेचते समय कितना परसेंट की चोरी कर रहा है, चालीस परसेंट। अब बताओ रुपए तो सेम ही होंगे ना, बेचेगा ग्राम चालीस परसेंट की चोरी किसमें करेगा तुमको, जो वस्तु बेचेगा उसमें चोरी करेगा। चालीस परसेंट की चोरी का मतलब क्या तुमको, चालीस परसेंट की चोरी का मतलब क्या कि वो दिया कितना सामान, केवल साठ परसेंट दिया, साठ परसेंट यानी कि छह सौ ग्राम दिया। एक हजार का साठ परसेंट अगर किसी को निकालना है तो एक हजार का साठ परसेंट कितना हो गया, साठ बाई हंड्रेड यानी छह सौ रुपया, यानी छह सौ रुपया में दिया, ठीक है, छह सौ ग्राम, ठीक है, क्लियर है बात, छह सौ ग्राम, छह सौ ग्राम को एक हजार रुपये में बेच दिया, ठीक है, क्लियर है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि एक हजार में ना बेच के उसने क्या किया, देखो यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है अगर बेचा होता बट वो वह अपनी वस्तुओं को दस परसेंट हानि पर बेचता है, दस परसेंट हानि पर मतलब एक हजार में बेचना चाहिए था, लेकिन बेचा कितना में, दस परसेंट हानि यानी कि नौ सौ रुपए में बेचा, नौ सौ रुपए में बेचेगा तभी तो दस परसेंट की हानि होगी। क्लियर है, क्यों? क्योंकि कहा गया है कि दस परसेंट की हानि पे बेचा। अब ये बताओ यहां से देखो माइंड में क्या चीजें घुसनी चाहिए बताओ। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूं, इसको लिखता हूं बारह सौ ग्राम का क्रय मूल्य क्या है, सीपी, सीपी मतलब क्रय मूल्य, क्रय मूल्य का कीमत कितनी है एक हजार रुपए, और छह सौ ग्राम, छह सौ ग्राम किस क्या है ये एसपी है, एसपी का मतलब क्या, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कितना है तुम्हारा नौ सौ रुपए। अब हम कभी भी ऐसे क्वेश्चंस को बनाते हैं ना तो हम क्या करते हैं, ग्राम जो वस्तु होती है, वस्तु होती है उनको हम क्या करते हैं इक्वेट करते हैं, मतलब इक्वल करते हैं, ठीक है। तो वस्तु यहाँ पे बारह सौ ग्राम है, यहाँ पे छह सौ ग्राम है, इसमें दो का मल्टीप्लाई कर दूं, अगर किसी को कलर में चेंज करके बताता हूं, देखो यहाँ पे दो का मल्टीप्लाई कर दूं तो बारह सौ हो जाएगा, तो इधर भी दो का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब पूरे के पूरे में ही दो का मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, ठीक है। तो ये बताओ ग्राम तो बारह सौ ग्राम का कीमत सीपी कितना है एक हजार रुपए, लेकिन वही बारह सौ ग्राम का एसपी यानी कि विक्रय मूल्य कितना हो गया तुम्हारा बारह अठारह सौ रुपए। अब ये बताओ लाभ कितने का मिला, एक हजार में का खरीदा और बेचा अठारह सौ का, तो आठ सौ रुपए का लाभ मिला, आठ सौ रुपए का लाभ मिला तो आठ सौ परसेंटेज हमें निकालना है, तो आठ सौ कितना में सीपी एक हजार में इंटू क्या हंड्रेड, यानी कैंसिल दो जीरो से दो जीरो एक से, यानी कि अस्सी परसेंट का उसको क्या हो गया लाभ मिला। तो इस तरह से क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, same question as a question number thirty three है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री ही जैसा है, लेकिन देखो थोड़ा सा चेंजिंग क्या है इसमें। देखो एक दुकानदार अपनी वस्तुओं को, वो एक दुकानदार अपनी वस्तुओं पर क्रय मूल्य से चालीस परसेंट अंकित मूल्य पर बेचता लिखता है, मतलब अंकित मूल्य मतलब क्या, उस अंकित मूल्य का मतलब होता है मार्क प्राइस, मार्क प्राइस। जैसे तुम कोई भी सामान खरीदने जाते हो तो सामान खरीदने जाते हो तो सिंपल सा चीज देखते हो, उस पर मान लो सौ रुपया लिखा रहता है, लेकिन वो तुमको देता कितने हैं अस्सी रुपए में, तो कहता है कि मैं कितना बीस रुपया का डिस्काउंट तुमको दे दिया। तो उसी तरह कह रहा है कि एक दुकानदार अपनी वस्तुओं पर क्रय मूल्य से चालीस परसेंट अंकित मूल्य लिखता है, मतलब जितना में खरीदा उसे चालीस परसेंट ज्यादा में लिखता है, और ग्राहक को ट्वेंटी फाइव परसेंट का बट्टा, बट्टा मतलब डिस्काउंट देता है, ठीक है। और बेचने पर वो आठ सौ ग्राम का वजन का प्रयोग करता है, लेकिन जब बेचता है तो आठ सौ ग्राम का ही वजन का प्रयोग करता है। अब मैं सिंपल सची बताऊं, मैं ऐसे क्वेश्चन में बोला हूं कि एक हजार ग्राम की कीमत क्या मानना है तुमको, कीमत मानना है एक हजार रुपए, मतलब सीपी एक हजार ग्राम की सीपी क्या माननी है, एक हजार रुपए, ठीक है। अब ये बताओ सीपी, सीपी का मतलब क्या है तुम्हारा, क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस एक हजार रुपए है, ठीक है। लेकिन अब क्या बताओ चालीस परसेंट ज्यादा में बेचता है ना अंकित मूल्य, अंकित मूल्य क्या हो जाएगा चालीस परसेंट ज्यादा, यानी कि एक हजार का चालीस परसेंट, एक हजार का चालीस परसेंट कितना होगा, दो से दो चार सौ रुपए, चार सौ रुपए ज्यादा में अगर बेचेगा तो उसका कितना हो जाएगा चौदह सौ रुपए। क्लियर है बात, अंकित मूल्य क्लियर है यहां तक। अब ये बताओ विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए, विक्रय मूल्य ये बताओ क्या होगा। अब विक्रय मूल्य के लिए बताओ क्वेश्चन कर रहा है, लिखता है लेकिन ग्राहक को 25% बट्टा देता है, बट्टा 1400 पे 25%, 1400 अंकित मूल्य है, 1400 का 25%, 25% का मतलब अगर किसी को नहीं पता है तो वन ट्वेंटी बाई हंड्रेड कर लो, नहीं तो वन बाई फोर भी लिख सकते थे। दो जीरो से दो जीरो यानी पच्चीस इंटू चौदह, पच्चीस इंटू चौदह तुम्हारा कितना होगा, देखो पच्चीस इंटू चौदह तुम करोगे तो तुम्हारा हो जाएगा, देखो तुम्हारा हो जाएगा पांच चौके बीस, ठीक है, पांच चौके बीस, और इसको हम करूंगा तो कितना हो जाएगा तीन सौ पचास रुपए, ठीक है। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो पच्चीस में चौदह का ऐसे कर लो, क्या कर लोगे तुम, पच्चीस दहा में ढाई सौ, पच्चीस पच्चीस दहा में ढाई सौ, पच्चीस चौके सौ, यानी कि तुम्हारा कितना हो गया तीन सौ पचास। मल्टीप्लाई सिंपल है, तुम जिस वे से करना चाहते हो, तीन सौ पचास रुपया। यानी देखो ये तुम्हारा एसपी है ना, तीन सौ पचास रुपये का क्या दिया डिस्काउंट, डिस्काउंट किस पे मिलता है, विक्रय मूल्य पे बेचेगा तभी तो डिस्काउंट देगा, यानी कि विक्रय मूल्य कितना होना चाहिए, चौदह सौ में से तीन सौ पचास घटा लो, चौदह सौ में से तीन सौ पचास घटा लो, देखो चौदह सौ में से तीन सौ पचास घटाओगे तो कितना हो जाएगा तुम्हारा एक हजार पचास रुपये हो जाएगा विक्रय मूल्य। अब एक हजार पचास रुपए, लेकिन कितना बेचने समय कितना का प्रयोग करता है, आठ सौ ग्राम, आठ सौ ग्राम की कीमत कितनी है तुम्हारी, देखो यहां से एक हजार पचास रुपए ना बेचा, यानी एसपी सेलिंग प्राइस कितना है एक हजार पचास रुपए। मैंने हमेशा बोला कि वस्तुओं को क्या करना है, तुमको सेम करना है। वस्तु को सेम करने के लिए हम क्या करेंगे, वस्तु को सेम करना है ना, तो ये बताओ वस्तु को सेम कैसे करोगे, इसमें क्या कर लो, देखो इसमें कर लो आठ सौ ग्राम है ना, आठ सौ ग्राम है, आठ सौ है, इसमें क्या कर लेते हैं हम, सेम करना है तो किसी तरह पांच से मल्टीप्लाई कर दो और इसमें क्या कर दो चार से मल्टीप्लाई कर दो, ताकि ये चार हजार हो जाए और ये, ये देखो चार हजार हो जाए, ये भी चार हो जाए, तो चार हजार ग्राम, तो चार हजार ग्राम का सीपी कॉस्ट प्राइस कितना है, मतलब क्रय मूल्य कितना है एक हजार रुपए। उसी तरह चार हजार ग्राम का एसपी मतलब विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कितना है एक हजार। अब इसमें से देखो ये चार हजार हो जाएगा ना, मल्टीप्लाई होगा तो चार हजार, और ये कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा अगर मल्टीप्लाई करोगे तो बावन पचास हो जाएगा, ठीक है, बावन पचास रुपए। कैसे, जीरो पचास पच्चीस दो और पांच। तो ये बताओ खरीदा इतने में बेचा इतने में, लाभ कितना का मिला, इन दोनों का घटा लो, लाभ कितने का मिल जाएगा तुम्हारा बारह सौ पचास रुपए का लाभ मिला, बारह सौ पचास रुपए का लाभ मिला कितने पे, बारह सौ पचास रुपए का मिला कितने पे, चार हजार पे, और इंटू क्या हंड्रेड, क्योंकि हमें परसेंटेज निकालना है ना लाभ परसेंट। तो ये बताओ दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, एक सौ पच्चीस बाई फोर हो गया। अब एक सौ पच्चीस बाई फोर को हम क्या लिख सकते हैं, साढ़े ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव परसेंट लिख सकते हैं, क्योंकि हमें लाभ परसेंट निकालना है ना, तो ये कितना होगा twenty one point five, twenty one point two five इतना परसेंट आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर कह रहा है सेम एज थर्टी फोर जैसा है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक दुकानदार अपनी वस्तुओं पर क्रय मूल्य से ट्वेंटी परसेंट ज्यादा मूल्य पर अंकित करता है।
ठीक है, मतलब क्रय मूल्य अगर मान लेते हैं यहाँ क्रय मूल्य है, विक्रय मूल्य है और अंकित मूल्य ले रहा हूँ, ठीक है, तो क्रय मूल्य, क्रय मूल्य से कितना बीस परसेंट ज्यादा ले रहा है। अगर ग्राहक को दस परसेंट बट्टा देता है और बेचते समय एक किलो की जगह नौ सौ ग्राम का यूज करता है, एक किलो की जगह पे नौ सौ ग्राम का यूज करता है और खरीदते समय वह एक किलो की जगह पे एक हजार, देखो मैं मान लेता हूं कि एक हजार ग्राम की कीमत कितनी है तुम्हारी, एक हजार रुपए है, ठीक है। लेकिन अब ये बताओ एक हजार मतलब खरीदते समय कितना प्रयोग करता है, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ ग्राम की कीमत कितनी है, उतनी ही है, एक हजार रुपए ही है। खरीदते समय इतना प्रयोग करता है और बेचते समय कितना प्रयोग करता है, नौ सौ ग्राम, नौ सौ ग्राम की, की देखो ये तो तुम्हारा सीपी है, क्रय मूल्य है, क्रय मूल्य है इतना, विक्रय मूल्य हमें बेचते समय, बेचते समय कितना में बेचा ये तो पता नहीं, तो हम वही चीज निकालते हैं, क्रय मूल्य कितना है एक हजार, एक हजार से ट्वेंटी परसेंट ज्यादा पर क्या कर रहा है अंकित मूल्य, तो एक हजार का ट्वेंटी परसेंट यानी कि दो सौ रुपए, दो सौ रुपए ज्यादा पे बेच रहा है, यानी कि इसका दो सौ रुपए ज्यादा यानी कि बारह सौ रुपए उसका अंकित मूल्य रखता है। अब अंकित मूल्य पे दस परसेंट का डिस्काउंट देता है, तो बारह सौ का दस परसेंट डिस्काउंट देगा तो तुम्हारा कितना देगा, एक सौ बीस रुपया का कम दिए, एक सौ बीस रुपया का डिस्काउंट दिया, माइनस एक सौ बीस रुपया घटाएंगे तो बेचा कितने में तुमको एक हजार अस्सी रुपए में बेचा, क्योंकि इतना तो डिस्काउंट दे दिया तो बेचा कितना में, बारह सौ रुपया दाम रखा था लेकिन बेचा एक हजार अस्सी में, तो यानी इतना रुपये का डिस्काउंट दे दिया यानी एक हजार अस्सी रुपए में, एक हजार अस्सी रुपए हो गया। अब मैंने हमेशा तुमको यही बोला हूं आप लोगों को कि वस्तुओं को सेम कर लिया करो। वस्तुओं को सेम करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे नाइन का मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पे क्या मल्टीप्लाई कर देंगे, ग्यारह का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये तो तुम्हारा कितना हो जाएगा निन्यानवे सौ ग्राम का सीपी कितना है तुम्हारा, अब मल्टीप्लाई करूंगा तो नाइन थाउजेंड हो जाएगा और उधर इधर मल्टीप्लाई करूंगा ये तो नाइनटी नाइन हंड्रेड ग्राम ही होगा। इसका एसपी यानी कि एसपी यानी कि विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, इसमें मल्टीप्लाई करूं ग्यारह का, देखो आज मैं तुमको मल्टीप्लाई भी सिखाता हूं ग्यारह का, ग्यारह का मल्टीप्लाई सीखना है तो देखो ऐसे कर लो, आठ को ऐसे ही लिख दो, फिर इसमें एक जोड़ दो, फिर आठ हो जाएगा, फिर इसमें एक जोड़ दो, कितना हो गया वन हो गया, और जो लास्ट वाला है उसको ऐसे ही लिख दो, और तो ये कितना हो गया वन वन एट एट, और एक जीरो पहले से है यानी यहाँ पे लगा दो जीरो, ये रुपया हो गया, ये रुपया हो गया। ये बताओ दोनों लाभ कितने का मिला, लाभ तुमको ग्यारह हजार आठ सौ में से नौ हजार घटाना है, ठीक है, ग्यारह हजार आठ सौ में से नौ हजार घटाना है तो देखो ये इतना कितना हो गया दो हजार और आठ सौ अस्सी यानी कि अट्ठासी सौ अट्ठाईस सौ अस्सी हो गया। अब देखो लाभ परसेंट निकालना है तो अट्ठाईस सौ अस्सी पे कितना, नौ हजार पे नाइन हजार, क्योंकि सीपी कितना है नाइन हजार इंटू क्या हंड्रेड, यही तो तुम्हारा लाभ, लाभ परसेंट हो जाएगा, ये तुम्हारा लाभ होगा, खरीदा इतना में बेचा इतना में, ठीक है, लाभ परसेंट हो गया। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दो सौ अट्ठासी बटा में नाइन, नाइन से कटा दूं आठ आठ सोलह, सोलह दो अठारह, यानी नौ से कट जाएगा, नौ से कट जाएगा यानी कि तुम्हारा कितना हो जाएगा नौ दूनी अट्ठारह, नौ सत्ताईस और नौ दूनी अठारह, thirty two percent. Number thirty six, thirty six में ये कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट को याद रखना, इस टाइप्स के क्वेश्चंस को हम कैसे डिस्कस करते हैं। जैसे देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में क्या कर रहा है कि एक दुकानदार दस परसेंट की बेईमानी खरीदते समय कर रहा है और दस परसेंट की बेईमानी बेचते समय कर रहा है। जैसे कोई दुकानदार है, दस परसेंट की खरीदारी क्या कर रहा है, खरीदते समय खरीदते समय बेईमानी, खरीदते समय बेईमानी करता है और दस परसेंट की बेईमानी बेचते समय बेचते समय करता है, ठीक है। दोनों समय क्या करता है, बेईमानी करता है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, पर, सक्सेसिव परसेंटेज निकाल देते हैं। सक्सेसिव परसेंटेज से हम निकालेंगे, सक्सेसिव परसेंटेज का फार्मूला यूज करते हैं। जैसे हम कहते हैं ना कि अगर तुम्हारा ए हो और बी हो क्वांटिटी, तो हम इस तरह से ए प्लस परसेंटेज चेंज हम निकालते हैं। परसेंटेज चेंज क्या होगा, A plus B plus A B by क्या करते हैं, हंड्रेड, ठीक है। अब देखो तो उसी तरह हम निकाल लेंगे कि ten plus ten, ten percent की खरीदते समय बेईमानी कर रहा है, टेन परसेंट की बेचते समय बेईमानी कर रहा है, ten plus ten plus ten into ten divided by hundred, यानी ए की वैल्यू तुम्हारी टेन है और बी की वैल्यू क्या है तुम्हारी टेन है। इस तरह से निकाल लेंगे परसेंटेज चेंज, यानी परसेंटेज कितना हो गया तुम्हारा बीस और प्लस इस तरह से ये कैंसिल कैंसिल प्लस वन, यानी परसेंटेज चेंज इक्वल टू क्या हो गया इक्कीस आंसर। अगर राकेश यादव के क्लास नोट्स में अगर आप देखोगे तो दो मेथड वन और मेथड टू दो वे से बनाया गया होगा, लेकिन मेथड वन से आपको सॉल्यूशन का आंसर नहीं आ रहा, क्योंकि एसएससी जो है वो सॉल्यूशन इसको मानती है। एसएससी जो एग्जाम में प्रेफर करोगे, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो ये आंसर होगा, इसीलिए मैं सिर्फ यही वाला आंसर बता रहा हूँ ताकि जो चीज आपको नेसेसरी हो, जरूरत हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या कर रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन भी एक अपने आप में ही कॉन्सेप्ट है। इस टाइप्स के कॉन्सेप्ट को कैसे समझते हैं, देखो क्वेश्चन ये कर रहा है कि एक आदमी ने कुछ संतरे, ग्यारह संतरे एक रुपए की दर से खरीदे। क्लियर है बात? एक चीज याद रखना, ग्यारह संतरे एक रुपए की दर से खरीदे, यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। और क्वेश्चन कर रहा है कि दस परसेंट लाभ के लिए उसे एक रुपए में कितने संतरे बेचने होंगे, ठीक है, कि दस परसेंट लाभ पे उसके एक रुपए के संतरे। अब ये बताओ, मैं मान लेता हूं कि कीमत जो है, ठीक है, वो हंड्रेड रुपए थी, उसका सीपी जो है, क्रय मूल्य जो है वो हंड्रेड रुपए कीमत थी, ठीक है। तो विक्रय मूल्य दस परसेंट लाभ पे बेचेगा, यानी विक्रय मूल्य कितना होगा एक सौ दस रुपया, तभी तो दस परसेंट का लाभ होगा। क्लियर है बात? इसी ये तो दस परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी कि एक सौ दस रुपया में बेचा। अब देखो सिंपल सा चीज है, ये बताओ रेशियो मैं निकाल दूं, इसका रेशियो क्या होगा टेन is to eleven, ये किसका, प्राइस का रेशियो, प्राइस मतलब कीमत। और एक चीज मैं बताता हूं तुमको, जो प्राइस की कीमत होती है ना, वहीं देखो जो प्राइस की कीमत होती है इसके अपोजिट वस्तु की कीमत हो जाती है, वस्तु की कीमत हो जाती है, वस्तु की कीमत कितनी हो जाएगी इलेवन is to ten, इसके अपोजिट। अब मैं आपको एक चीज और बताता हूं, यहाँ पे आपको एक चीज ये बताता हूं मैं आपको कि अगर देखो, अगर आपको क्यों मैं वस्तु की कीमत ऐसे ले रहा हूं, क्योंकि देखो यहाँ पे भी प्राइस क्या है एक रुपया और यहाँ पे भी क्या है प्राइस एक रुपया। अगर एक रुपया है और एक रुपया है, दोनों जगह क्या है सेम है ना, सेम है, तो अगर जो इसका प्राइस की कीमत होगी वस्तु रेशियो होगा वो वस्तु की अपोजिट हो जाएगी। फॉर एग्जांपल देखो यहाँ पे, उसके बाद देखो कैसे करेंगे। अब ये बताओ ग्यारह के लिए क्रय मूल्य कितना है तुम्हारा, ग्यारह संतरे हैं ना, ग्यारह संतरे हैं, मतलब वस्तु यानी कि ये क्या हो गया तुम्हारा संतरा, ठीक है। ग्यारह के लिए क्या है ग्यारह संतरे हैं, तो दस के लिए कितना हो जाएगा दस संतरे हो जाएंगे, यानी वो कितने संतरे बेचेगा, आंसर ये तुम्हारा हो गया क्या कि वो दस संतरे एक रुपए में दस संतरे बेचने होंगे वो कि उसको दस परसेंट का लाभ होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा, दस संतरा, ठीक है, दस संतरा हो जाएगा। सिंपल सा चीज देखो, अब फिर से मैं आपको एक चीज फिर से अगेन आपको रिपीट करा देता हूं। देखो जैसे मैं बता, मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि एक आदमी ने ग्यारह संतरे एक रुपए की, एक आदमी ने कुछ संतरे ग्यारह संतरे एक रुपए की दर से खरीदे, यानी कि और दस परसेंट की लाभ के लिए उसे एक रुपए, देखो एक रुपए में ही कितने संतरे बेचने होंगे। देखो धन जो है खरीदने का और बेचने का, बेचने का दोनों का कितना है, सिर्फ एक रुपया, यानी सेम है ना। तो इस टाइप्स को क्वेश्चन को कैसे बताऊं, मैं मान लेता हूं कि कीमत जो प्राइस है, प्राइस प्राइस है वो क्रय मूल्य, देखो क्रय मूल्य कितना है, खरीदने की कीमत मान लेते हूं सौ रुपये है, तो बेचने की कितनी होगी, बेचने की दस परसेंट लाभ पर यानी कि एक सौ दस रुपये बेचा गया। इसकी रेशियो कितनी होगी, टेन इज टू इलेवन। तो जो वस्तु है, वस्तु यहाँ पे क्या है, संतरा है, संतरे की कीमत क्या हो जाएगी, इसके अपोजिट हो जाती है, इलेवन इज टू क्या है, टेन। अब ये बताओ सिंपल सा लॉजिक, ये चीज अगर रहे तभी हम ऐसा करेंगे, ठीक है। अब जैसे देखो सिंपल सा लॉजिक क्या है, नहीं भी रहेगा तो उस केस में भी मैं बताऊंगा कैसे क्वेश्चंस आएंगे, वो भी बस इतना याद रखना, प्राइस उसके वस्तु की अपोजिट हो जाती है रेशियो। तो ये बताओ ग्यारह के लिए खरीदना कितना है, ग्यारह संतरे, क्रय मूल्य ग्यारह है, तो बेचने का दस के लिए भी ग्यारह के लिए ग्यारह, तो दस के लिए कितना, दस, सिंपल सा चीज है। यानी कि दस संतरे तुम्हारे क्या करने पड़ेंगे, उसको बेचने पड़ेंगे कि ताकि उसको दस परसेंट का लाभ हो। तो आंसर कितने होंगे, दस संतरे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन जैसे देखो कह रहा है कि एक आदमी ने कुछ संतरे पच्चीस रुपए में एक पच्चीस संतरे एक रुपए की दर से खरीदे। देखो पच्चीस संतरे एक रुपए की दर से करे और एक रुपए में कितने संतरे बेचे कि उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हो। अब मैंने ये बताओ, मैंने तुमको अभी बताया था कि कीमत जो होगी वो कितनी, अगर खरीदने वाली कीमत जो सीपी यानी क्रय मूल्य अगर सौ रुपया होगा तो बेचने वाला एसपी कितना हो जाएगा, पच्चीस परसेंट यानी एक सौ पच्चीस रुपया, तभी तो पच्चीस परसेंट का लाभ होगा। क्लियर है बात। अब देखो दूसरी चीज मैंने बोला था अगर इसका रेशियो निकालोगे तो पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस। अगर कीमत की रेशियो ये है तो तुमको वस्तु की रेशियो क्या हो जाएगी, वस्तु की रेशियो इसके अपोजिट हो जाएगी फाइव इज टू फोर, क्योंकि देखो एक रुपया खरीदने खरीदने की दर भी है और एक रुपया क्या है, खरीदने की भी दर है और एक रुपया बेचने की भी दर है, सेम है ना। तो इसीलिए अब ये बताओ, अब ये बताओ पांच रुपए में कितने संतरे खरीदने की कोशिश की जा रही है, पच्चीस, तो पच्चीस के लिए पच्चीस यानी कि कितना, पांच टाइम्स, तो पांच टाइम्स ज्यादा, पांच संतरे कितने हैं, पच्चीस है, यानी कितना है, पांच गुना है, तो इधर में मैं पांच गुना कर दूं तो बीस संतरे, ये तुम्हारा सीपी का एसपी का है, यानी कि बीस संतरे क्या करने पड़ेंगे, उसको बेचने पड़ेंगे ताकि उसको पच्चीस परसेंट का लाभ हो, यानी आंसर तुम्हारा क्या हो जाएगा, बीस संतरे। फिर से अगर अगर किसी को फिर से प्रॉब्लम है तो देखो प्राइस, प्राइस अगर मैं कॉस्ट प्राइस यानी कि क्रय मूल्य रखता हूं सौ रुपया तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट लाभ पर यानी कि एक सौ पच्चीस रुपया, तभी तो पच्चीस रुपया का लाभ होगा। अब ये hundred is to twenty five, one twenty five है तो इसको मैं पच्चीस से काट लूं तो पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके पच्चीस, अरे पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पचे कितना हो गया एक सौ पच्चीस। प्राइस की कीमत है तो संतरा की कीमत क्या हो जाएगी, सॉरी संतरे की क्या हो जाएगी ratio four, five is to four.
फाइव के लिए कितने संतरे हैं, पच्चीस, क्वेश्चन में गिवन है पच्चीस, तो कितना टाइम्स है, फाइव टाइम्स, तो चार के लिए कितना हो जाएगा, फाइव टाइम्स, यानी कि बीस संतरे उसको क्या करने पड़ेंगे, बेचने पड़ेंगे, ताकि उसको कितना ट्वेंटी फाइव परसेंट का लाभ, ट्वेंटी फाइव परसेंट का लाभ हो। तो इस तरह से हम क्वेश्चन बनाते हैं, तो इस तरह से कितने हो गए, बीस संतरे उसको बेचने पड़ेंगे। Next question, question number thirty nine देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या कर रहा है कि एक रुपए में बत्तीस संतरे बेचने पर एक आदमी को चालीस परसेंट का लाभ हो, चालीस परसेंट की हानि होती है, यानी कि वो कितना में बेचा, अगर मान लेते हैं क्या है सौ रुपये दाम है, कीमत है, तो चालीस परसेंट हानि पर यानी कि साठ रुपए में उसको बेचेगा। ट्वेंटी परसेंट के लाभ कमाने के लिए एक रुपया, तो ट्वेंटी परसेंट के लाभ, ट्वेंटी परसेंट का लाभ के मतलब अगर सौ रुपया कीमत है, ट्वेंटी परसेंट का लाभ कितना हो जाएगा, एक सौ बीस, यानी कि देखो कीमत प्राइस की रेशियो कितनी हो गई, साठ इज टू एक सौ बीस, यानी कि एक वन इज टू क्या हो गया टू। अगर प्राइस की रेशियो हो गई तो संतरा की रेशियो क्या हो जाएगी, संतरा की रेशियो टू इज टू वन. ये तो समझ में आ रहा है ना, किसी को कोई प्रॉब्लम है नहीं होना चाहिए प्रॉब्लम, क्योंकि देखो कीमत क्या है एक रुपया, एक रुपया पहले भी बेच रहा है एक रुपया में, फिर भी कह रहा है कि बेचना कितना संतरे पड़ेंगे कि एक रुपया, दर दर कितनी है, मतलब धन कितना है एक रुपया। तो अब सिंपल सा चीज ये बताओ कितने संतरे, बत्तीस संतरे हैं ना, बत्तीस संतरे स्टार्टिंग में बेच रहा है तो कितना टाइम्स है, सोलह टाइम्स। अब फाइनली कितना, सोलह टाइम्स इसको मल्टीप्लाई किए तो इसको भी सोलह टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि सोलह संतरे बेचने पड़ेंगे ताकि उसको बीस परसेंट का लाभ कमा सके, यानी आंसर तुम्हारा कितना हो गया सोलह संतरे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन में हम करेंगे, इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन है, वीडियो का नहीं, मतलब वीडियो तो भी मतलब सिंपल सा चीज, क्वेश्चन तो काफी है अभी, अभी एक एक करके मैं क्वेश्चन करूंगा। क्वेश्चन कर रहा है देखो, एक रुपए में बारह संतरे बेचने पर एक आदमी को ट्वेंटी परसेंट की हानि होती है। बारह संतरे बेचने पर मान लेते हैं सीपी खरीदने की रेट क्या थी सौ रुपए, तो ट्वेंटी परसेंट हानि पे बेचा तो यानी कितना में बेचा, अस्सी रुपए में, ठीक है। अब उसके बाद क्या कर रहा है, ट्वेंटी परसेंट लाभ कमाने के लिए उसे कितने संतरे बेचने, फिर ट्वेंटी परसेंट लाभ कमाना, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा एक सौ बीस रुपया, तभी तो ट्वेंटी परसेंट होगा। इन दोनों का रेशियो ये बताओ, बीस चौके देखो बीस चौके अस्सी, ऐसे कर देता हूँ, चालीस से डिवाइड कर देता हूँ, चालीस दूनी अस्सी, चालीस तिया एक सौ बीस। ये प्राइस की कीमत, प्राइस मतलब कीमत हो गई। संतरा की रेशियो क्या हो जाएगी, संतरा की रेशियो इसके अपोजिट थ्री इज टू टू। अब ये बताओ बारह संतरे हैं ना स्टार्टिंग में, बारह है, कितना टाइम्स है, चार टाइम्स है, तो इधर भी हम क्या करेंगे चार टाइम्स कर लेंगे तो कितना हो जाएगा आठ। उसको कितने बेचने पड़ेंगे, आठ संतरे बेचने पड़ेंगे ताकि उसको बीस परसेंट का लाभ कमा सके। क्यों? क्योंकि देखो एक रुपया और एक रुपया दोनों समय बेचने में भी है और बेचने में भी है। ऐसा केस मैंने तो आपको पहले ही बताया कि दोनों सेम है, तो कोई टेंशन ही नहीं, डायरेक्ट हमारा क्या हो जाएगा एट संतरे हो जाएंगे, ठीक है। आंसर।